कंडक्ट करता है या कंडक्ट नहीं करता है, या फिर 50-50? या I am talking about semiconductors और आज हम पढ़ेंगे semiconductor Electronics. हेलो एवरीवन, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे हैं और आज मैं लेकर आई हूँ class 12th physics semiconductors का वन शॉट वीडियो। हमेशा की तरह खत्म करेंगे पूरे लेसन को सिर्फ एक वीडियो में और इस एक वीडियो को देखने के बाद हमेशा की तरह आपके कॉन्सेप्ट्स होंगे क्रिस्टल क्लियर। तो मैं हूँ Roshni from LearnoHub, the free learning platform जहाँ पर आप पढ़ सकते हो physics, chemistry, maths, biology absolutely for free at LearnoHub dot com. So तैयार है सभी लोग? Let's get started. Semiconductor electronics responsible है हमारे majority of the modern technology के पीछे। अ, चाहे बात करें हमारे पर्सनल कंप्यूटर्स के सीपीयू की, या बात करें स्मार्टफोन्स की, या बात करें रेफ्रिजरेटर की, टेलीविज़न की, वॉशिंग मशीन की, एलईडी बल्ब्स की, या फिर डिजिटल कैमरास की, हर जगह यूज़ होता है semiconductors. तो आप समझ ही रहे हो कितने काम की चीज़ है, राइट? अब आप सोच रहे होगे कि यार semiconductors में ऐसी क्या बात है जो ये इतना एक्सटेंसिवली इतने चीज़ों में यूज़ होता है। वेल, इनकी खास बात यह है कि ये कंट्रोल कर पाते हैं कि कब, कहाँ और कितना इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करेगा। जितने भी इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस की हमने बात करी, इनके अगर अंदर के स्ट्रक्चर को हम देखें या अंदर के सर्किट को हम देखें तो हमें देखने को मिलता है resistor, inductor, capacitor, integrated circuits बोले तो आईसीज। चलो बच्चों, कहानी की शुरुआत तो करेंगे हम हिस्ट्री ऑफ semiconductors से कि भाई semiconductors कब आए, उससे पहले कौन थे, है ना। तो चलो बच्चों शुरू करते हैं semiconductors की कहानी। तो semiconductors से भी पहले कुछ डिवाइसेस हुआ करते थे जिन्हें कहा जाता था वैक्यूम ट्यूब्स या फिर वाल्व्स। इन डिवाइसेस के अंदर होते थे इलेक्ट्रोड्स, कैथोड, एनोड, राइट। इन सबसे हम ऑलरेडी परिचित हैं, है ना। इनफैक्ट उन डिवाइसेस के अंदर कई बार 3 इलेक्ट्रोड का सिस्टम होता था जिसे ट्रायोड कहा जाता था, कई बार 4 इलेक्ट्रोड का सिस्टम होता था, tetrode, pentode and so on, ठीक है। उसके बाद आए semiconductors. लेकिन semiconductors आए क्यों? क्योंकि ये जो वाल्व्स थे इनके कुछ डिसएडवांटेजेस थे। एक तो ये बहुत बल्की थे, इनका पावर कंजम्पशन बहुत ज़्यादा था, इनका लाइफ कम था और इनके ऑपरेटिंग वोल्टेजेस भी बहुत ज़्यादा हाई थे। तो इन लिमिटेशंस को ओवरकम करने के लिए पिक्चर में एंट्री हुई semiconductors की। एग्जैक्टली। तो semiconductors के साथ कुछ कुछ बहुत अच्छे एडवांटेजेस थे, जैसे कि इनका छोटा size, low power consumption, long life and low operating voltages. तो बेसिकली वाल्व्स के जो डिसएडवांटेजेस थे, semiconductors ने बहुत ही बखूबी के साथ उन सारे डिसएडवांटेजेस को ओवरकम कर लिया था। अब मैम ये भी तो बताओ कि semiconductors होते क्या हैं। अब तुम सबने कंडक्टर्स के बारे में तो सुना है, राइट? कंडक्टर्स क्या होते हैं? जो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं, जो अपने थ्रू इलेक्ट्रिक करंट को पास होने देते हैं, राइट? यानी कि इनकी कंडक्टिविटी हाई होती है और इनकी रेजिस्टिविटी लो होती है, राइट? क्योंकि जब ये करंट को अपने थ्रू पास होने देंगे, यानी कि रेजिस्टेंस ये कम देंगे, राइट? तभी तो करंट फ्लो कर रहा है, है ना? तो इसीलिए इनकी कंडक्टिविटी होती है हाई और रेजिस्टिविटी होती है लो, ठीक है।
दूसरी तरफ आपने इंसुलेटर्स के बारे में भी सुना है, राइट, जो पुअर कंडक्टर्स होते हैं, यानी कि वो इलेक्ट्रिसिटी को अपने थ्रू कंडक्ट नहीं करते हैं, तो इनकी कंडक्टिविटी लो होती है और इनकी रेजिस्टिविटी हाई होती है। यस, क्योंकि ये जाने नहीं देते हैं अपने थ्रू करंट को, ठीक है। अब जानना चाहते हैं हम यहाँ पर Semiconductor के बारे में। सेमी मतलब आधा, मतलब 50-50। तो Semiconductor वो होते हैं जिनकी कंडक्टिविटी इंटरमीडिएट होती है, मतलब ना तो वो कंडक्टर्स की तरह उनकी हाई कंडक्टिविटी होती है और ना ही इंसुलेटर्स की तरह इतनी पुअर कंडक्टिविटी होती है। तो इंटरमीडिएट कंडक्टिविटी और इंटरमीडिएट रेजिस्टिविटी, तो इसीलिए मैंने बोला था Semiconductors वो 50-50 वाले कैटेगरी में फॉल करता है। एग्जाम्पल्स की अगर बात करें तो कंडक्टर्स के कैटेगरी में आएंगे मेटल्स, क्योंकि मेटल्स सारे अच्छे कंडक्टर्स होते हैं, वो इलेक्ट्रिसिटी को अपने थ्रू आराम से फ्लो करने देते हैं। अगर हम बात करेंगे इंसुलेटर्स की तो जैसे प्लास्टिक, वुड, ये सारे इंसुलेटर्स हैं जो इलेक्ट्रिसिटी को खुद के थ्रू पास नहीं होने देते हैं। और अगर हम बात करें Semiconductors की तो जैसे सिलिकॉन, जर्मेनियम, गैलियम आर्सेनाइड, ये एग्जाम्पल्स हैं Semiconductors के। Semiconductors को समझने के लिए सबसे पहले ये समझना होगा कि कोई भी एक कंडक्टर करंट को कैरी करता कैसे है, करंट को कंडक्ट करता कैसे है। उसके अंदर होते हैं करंट कैरियर्स। कौन होते हैं current carriers? Free electrons, exactly. और ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स कौन होते हैं? ये वो वाले इलेक्ट्रॉन होते हैं जो एटम से सबसे लूजली बाउंड होते हैं। तो जरा सा एनर्जी दिया, जरा सा एफर्ट दिया, ये वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स वहां से बाहर, राइट। जो इलेक्ट्रॉन सबसे आउटर मोस्ट शेल में होते हैं वो बिल्कुल लूजली बाउंड होते हैं, राइट। न्यूक्लियस को सबसे कम प्यार मोहब्बत होता है उस इलेक्ट्रॉन से, तो जहां थोड़ी सी एनर्जी मिली, थोड़ा सा एफर्ट लगाया, वो इलेक्ट्रॉन वहां से बाहर। जैसे ही वहां से बाहर तो वो क्या हो गया? आजाद पंछी, फ्री इलेक्ट्रॉन हो गया। अब अगर इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई किया जाए तो ये इलेक्ट्रॉन्स क्या करेंगे? पॉजिटिव एंड की तरफ भागने लगेंगे। इलेक्ट्रॉन्स जैसे ही फ्लो करेंगे तो क्या बनेगा? करंट बनेगा, राइट। तो कुल मिला के कहानी ये है कि कोई भी मटेरियल कंडक्टर तब होता है जब उसके अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन्स हो, क्योंकि फ्री इलेक्ट्रॉन्स होगा तभी तो वो you know भागेगा, वो भागेगा तो करंट होगा, राइट। तो अब सोचने वाली बात ये है कि ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स कहाँ से आते हैं, राइट। तो चलो इसके लिए एक बार वापस से चले जाते हैं इलेक्ट्रॉन के अरेंजमेंट्स पे। तो बच्चों ये इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं किसी भी एटम में शेल्स में अरेंज्ड होते हैं, राइट। सिर्फ शेल्स में ही नहीं, शेल्स में अरेंज्ड होते हैं, शेल्स के अंदर होते हैं सब शेल्स, सब शेल्स के अंदर होते हैं ऑर्बिटल्स, राइट। जैसे हम कहते हैं ना कि भाई आप रहते हो बैंगलोर में, बैंगलोर के कौन से मोहल्ले में, उस मोहल्ले के कौन सी गली में, राइट। तो कुछ इसी तरीके से इलेक्ट्रॉन्स का भी एड्रेस होता है, ठीक है। तो अभी जैसे मान लो आ, हमने बोला let's say ये इलेक्ट्रॉन जो है ये किस शेल में है। शेल बोले तो n is equal to one, n is equal to two, n is equal to three के कॉरेस्पॉन्डिंग कौन से वाले शेल में है, राइट। अब उस शेल के अंदर सब शेल्स हैं जैसे कि one S, two S, two P, three S, three P, right. मतलब थ्री के अंदर थ्री एस, थ्री पी, ये सारे सब शेल्स हैं। अब सब शेल्स के अंदर ऑर्बिटल्स हैं जैसे कि थ्री पी के अंदर three P X, three P Y, three P Z, right.
तो इस तरीके से, ओके। अच्छा, तो अब सोचना ये है कि ये जो एनर्जी लेवल्स होते हैं, जैसे वन एस है, टू एस है, टू पी है, थ्री एस है, थ्री पी है, इन सब की एनर्जीज क्या होती है, अलग होती है, मतलब they are in the order of increasing energies, ठीक है। तो अब कोई भी इलेक्ट्रॉन अगर किसी एक पर्टिकुलर जगह पे बैठा हुआ है, ठीक है, अब वहाँ से उसे अगर कहीं और जाना है, मतलब उसे अगर एक लोअर एनर्जी लेवल से हायर एनर्जी लेवल पे जाना है, कूदना है, तो उसे किसकी ज़रूरत है, एनर्जी की, राइट। क्योंकि मतलब उसे कहीं से एनर्जी मिलेगी, एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा, जैसे वो कहते हैं ना एकदम एनर्जी ड्रिंक पी के पूरा एनर्जेटिक होके वो नीचे से ऊपर कूदेगा, ठीक है। अब ऊपर एक्साइटेड स्टेट है, बहुत देर रहना है नहीं उसको, जब एक्साइटेड स्टेट से वापस नीचे गिरेगा तब वो एनर्जी क्या करेगा, तब वो एनर्जी रिलीज करेगा, करेक्ट। ये बातें हमने ऑलरेडी पढ़ रखी हैं। इनफैक्ट अगर आप हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम को याद करो तो वहां में हमने कितनी सारी सीरीज भी पढ़ी थी, right, Lyman, Balmer, Paschen, Brackett, Pfund, right. तो वहां पे यही कहानी तो पढ़ रहे थे हम कि भाई इलेक्ट्रॉन्स की कूदा फांदी, नीचे से ऊपर, ऊपर से नीचे, कहाँ से कहाँ गिर रहा है, राइट, यही चीजें हम पढ़ रहे थे। तो आप सोच रहे होगे कि मैम बट हम इसको डिस्कस क्यों कर रहे हैं? हम इसको इसलिए डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं about energy bands. Energy bands के बेसिस पर ही हम बता सकते हैं कि कोई भी एक मटेरियल कंडक्टर है, Semiconductor है या फिर इंसुलेटर है, ठीक है। अब एनर्जी बैंड का कॉन्सेप्ट कहाँ से आता है, एनर्जी लेवल से, ठीक है। तो अब एनर्जी लेवल्स तो सबको रिकैप हो गया, एनर्जी लेवल्स क्या होते हैं, ठीक है। तो अब देखते हैं कि एनर्जी बैंड्स क्या होते हैं। एनर्जी बैंड हम कहते हैं क्लोजली स्पेस्ड एनर्जी लेवल्स को, ठीक है। अब आप सोचोगे कि क्लोजली स्पेस्ड एनर्जी लेवल्स कैसे, कौन से वाले होते हैं क्लोजली स्पेस्ड एनर्जी लेवल्स, चलो समझते हैं, ठीक है। देखो, हम किसी भी एलिमेंट की अगर बात करते हैं तो हर अलग-अलग एलिमेंट के अलग-अलग इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होते हैं, ठीक है। जैसे मान लो अगर मैं बात करूं लिथियम, सोडियम जैसे एलिमेंट्स की, तो इनके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को अगर आप देखो तो इनके आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, एक। इनके पास एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन है। अब एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन को निकालना बहुत ही आसान है, उस एक इलेक्ट्रॉन को आसानी से निकाल सकते हैं। जैसे ही निकाल दिया तो फ्री इलेक्ट्रॉन मिल गया, यानी कि इस तरह के जो मेटल्स होते हैं वो कंडक्टर्स होते हैं क्योंकि उनके पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, राइट। दूसरी तरफ अगर मैं बात करूं ऑक्सीजन, नाइट्रोजन ऐसे एलिमेंट्स की, तो देखो ऑक्सीजन में कितने होते हैं वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स, छह। अब छह वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स को निकालना मामूली बात तो है नहीं, राइट। तो ऑक्सीजन स्टेबल होने के लिए प्रेफर करता है कि मैं दो इलेक्ट्रॉन गेन कर लेता हूँ, राइट। तो ऑक्सीजन के केस में देखो फ्री इलेक्ट्रॉन्स पाना आसान नहीं है, तो इसीलिए ऑक्सीजन के केस में हमें कंडक्टिविटी देखने को नहीं मिलती है, तो वो कंडक्टर नहीं होता है। इसीलिए हम देखते हैं कि मेटल्स कंडक्टर्स होते हैं लेकिन नॉन मेटल्स जनरली कंडक्टर्स नहीं होते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं semiconductors की, मतलब पीरियोडिक टेबल में देखो semiconductors ना मेटल्स और नॉन मेटल्स के बीच में कहीं पे लाई करते हैं, जैसे कि सिलिकॉन। सिलिकॉन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अगर आप देखो तो इसके आउटर मोस्ट शेल में होते हैं चार इलेक्ट्रॉन्स, चार मतलब वो बीच वाला नंबर।
चार इलेक्ट्रॉन निकालने में भी जितना एफर्ट है, चार और इलेक्ट्रॉन लेने में भी उतना ही एफर्ट है। एंड ऑफ the से सबको स्टेबल होना है। स्टेबल होने के लिए या तो फुल्ली फिल्ड हो जाए ऑर्बिटल, तो चार का आठ करने के लिए भी चार लेना है और चार का जीरो करने के लिए भी चार देना है। तो चार लो चाहे चार दो, बात तो बराबर ही है, राइट। बात समझ में आ रही है? तो इसीलिए ये जो सिलिकॉन है ये इंटरमीडिएट है, मतलब ये चाहे तो कंडक्ट कर भी सकता है, चाहे तो कंडक्ट नहीं भी कर सकता है। तो इसीलिए ये semiconductor वाली कैटेगरी में फॉल करता है, ठीक है। अब समझते हैं energy bands, energy levels closely spaced कब होते हैं। अब मान लो हम एक ऑब्जेक्ट की बात करते हैं, ठीक है। अगर हम एक मटेरियल की बात करते हैं तो उसके अंदर सोडियम का एक एटम तो होगा नहीं, सोडियम के कई एटम्स होंगे। लेट से हम कोई सोडियम के क्रिस्टल की बात कर रहे हैं तो वहाँ एक सोडियम का एटम होगा क्या? नहीं, बहुत सारे सोडियम के एटम्स होंगे। तो जब बहुत सारे सोडियम के एटम्स होंगे, अब मान लो कि वो सोडियम के एटम्स एक दूसरे के करीब आ रहे हैं, करीब आएंगे तो क्या होगा, उनके जो एनर्जी लेवल्स हैं वो ओवरलैप करेंगे, करेंगे, बिल्कुल करेंगे। तो एनर्जी लेवल्स जब ओवरलैप करेंगे तो अब देखो ये जो एनर्जी लेवल्स हैं क्या है, दोनों ही सोडियम के वही सेम एनर्जी लेवल्स हैं, बट अब वो एनर्जी लेवल्स ओवरलैप करके एक दूसरे के बहुत करीब आ गए हैं। So what are these? These are closely spaced energy levels, और क्लोजली स्पेस्ड एनर्जी लेवल्स को ही हम कहते हैं Energy Band. ठीक है, बात को समझना है। यहाँ पे जब हम semiconductors पढ़ेंगे, यहाँ पर जब भी हम कहेंगे कि भाई ये semiconductor है, ये कंडक्टर है या फिर ये इंसुलेटर है, तो यहाँ पर हम एक एटम की बात नहीं करते हैं, यहाँ पर हम एक ऑब्जेक्ट की बात करते हैं और उस ऑब्जेक्ट के अंदर बहुत सारे एटम्स होते हैं, करेक्ट। तो हम ऐसा सोच के नहीं चल सकते भाई ये एटम है तो इसका ये एनर्जी लेवल है या ये इस शेल पे है, राइट, ऐसा नहीं बोल सकते। क्योंकि बहुत सारे एटम्स इन्वॉल्व हैं तो उनके जो एनर्जी लेवल्स हैं वो ओवरलैप करेंगे, ओवरलैप करके वो एक Energy Band बनाते हैं। That is closely, energy band के अंदर बहुत सारे क्लोजली स्पेस्ड एनर्जी लेवल्स होते हैं, ठीक है, समझ आया। अब एनर्जी बैंड्स की जब हम बात करेंगे तो यहाँ पर हम अभी फिलहाल बात करेंगे Valence Band और conduction band की। बॉन्ड नहीं है ये, बैंड है, right, this is different. Bond तो कुछ और होता था, जो दो एटम के बीच में जो बॉन्डिंग होती थी, शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स या फिर ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है, वो अलग चीज होती है। तो गलती से भी एनर्जी बॉन्ड मत लिख देना या conduction bond मत लिख देना, ठीक है। तो यहाँ पर हम कौन से दो बैंड्स की बात करेंगे, Valence Band and conduction band. Valence Band क्या होता है, नाम से पता चल रहा है कि ये वो वाला बैंड है जहां पर वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स रहते हैं, राइट। मतलब ये जो क्लोजली स्पेस्ड एनर्जी लेवल्स हैं, ये कौन से वाले एनर्जी लेवल्स हैं, वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स के कॉरस्पॉन्डिंग एनर्जी लेवल्स हैं, ठीक है। मतलब जो हमारे वैलेंस शेल है उनके कॉरस्पॉन्डिंग एनर्जी लेवल्स हैं ये, ठीक है, that is valence band. Conduction band क्या है, ऐसा बैंड जो जिसका एनर्जी लेवल Valence Band से ज्यादा है, बहुत ध्यान से सुनना। Valence Band में कौन रहता है? वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स, मतलब जो आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन है। अब किसी भी एटम के लिए जो आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन है उसके बाद और तो कोई इलेक्ट्रॉन है नहीं, क्योंकि वही सबसे बाहर है, राइट। तो इसका मतलब conduction band की जो मैं बात कर रही हूँ उस बैंड में नॉर्मली कोई इलेक्ट्रॉन होगा नहीं, तो conduction band will be ideally empty, right. क्योंकि जो सबसे बाहर वाला इलेक्ट्रॉन है वो तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन ही है, वो कौन से बैंड में रहेगा? वो Valence Band में रहेगा। अब आप अगर पूछोगे कि लेकिन Valence Band के अंदर के जो बैंड्स हैं they, they will form inner energy bands, but फिलहाल हम इनर Energy Bands के बारे में डिस्कस नहीं कर रहे हैं। हमारा जो टॉपिक ऑफ डिस्कशन है वो है Valence Band और conduction band, ठीक है, ओके। तो इसका मतलब conduction band हमेशा ही एम्प्टी रहेगा? हमेशा एम्प्टी नहीं रहेगा। अगर मान लो कभी तुमने कुछ भी करके, कुछ भी एफर्ट लगा के, कुछ भी एक्सटर्नल एनर्जी दे के अगर तुम किसी वैलेंस इलेक्ट्रॉन को फ्री इलेक्ट्रॉन बना देते हो, मतलब किसी वैलेंस इलेक्ट्रॉन को वहाँ से निकाल देते हो, निकाल देते हो मतलब क्या कर देते हो, उसकी एनर्जी और बढ़ा दे रहे हो, तभी तो वो निकल जा रहा है और आज़ाद हो जा रहा है, राइट। तो अगर ऐसा कर पाते हो तो वो इलेक्ट्रॉन बेसिकली कहाँ चला जा रहा है, वो Valence Band से conduction band में चला जा रहा है। लॉजिक समझ में आ रहा है क्यों? क्योंकि उसकी एनर्जी जो है वो Valence Band से भी ज्यादा हो गई, तो वो conduction band में चला गया। Conduction band को conduction band क्यों कहते हैं? क्योंकि इस वाले बैंड में वो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं जो कंडक्ट करने के केपेबल होते हैं। मैंने बताया था ना, free electrons, free electrons are capable of conducting current, क्योंकि फ्री इलेक्ट्रॉन्स भागते हैं और जब वो भागते हैं तो that constitutes current. तो इसीलिए इस बैंड को कहा जाता है conduction band, ठीक है। तो अब बच्चों हमारे पास एक डायग्राम होता है जिसे कहा जाता है Energy Band डायग्राम। देखो, जिसके नीचे रहता है Valence Band, ऊपर रहता है conduction band, और आइडियली आप देखोगे दोनों के बीच में एक एनर्जी का डिफरेंस होता है जिसे ईजी या फिर एनर्जी गैप कहा जाता है, ठीक है। इसका मतलब ये होता है कि अगर किसी इलेक्ट्रॉन को आप Valence Band से conduction band में भेजना चाह रहे हो, यानी कि आप करना क्या चाह रहे हो, किसी वैलेंस इलेक्ट्रॉन को अगर आप निकाल करके उसे एक फ्री इलेक्ट्रॉन बनाना चाह रहे हो, तो आपको ये जितनी एनर्जी गैप है इतनी एनर्जी प्रोवाइड करनी पड़ेगी। इतनी एनर्जी जब आप उसे दोगे तब वो Valence Band से conduction band में कूदेगा, ठीक है। बात समझ में आई? तो ये जो डायग्राम है, इस डायग्राम को कहा जाता है Energy Band डायग्राम, और इस डायग्राम के बेसिस पर हम चीज़ों को कंडक्टर, Semiconductor और इंसुलेटर में क्लासीफाई करते हैं। तो अगर एक बार आपको ये Energy Band डायग्राम मस्त से समझ में आ गया ना, तो आपको ये पूरा Semiconductor का concept जो है अपने आप क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा।
तो चलो देखते हैं कि Energy Band के बेसिस पे किस तरह से हम इन्हें इन तीन कैटेगरीज में क्लासिफाई करते हैं, कंडक्टर्स, semiconductors एंड इंसुलेटर्स। ये हमारे तीन कैटेगरीज हैं, ठीक है। तो हमारा पूरा फोकस किस पे रहेगा? Energy Band डायग्राम, जिसके बारे में मैंने ऑलरेडी बताया था, ठीक है। तो सबसे पहले बात करेंगे कंडक्टर्स की, ठीक है। कंडक्टर्स का Energy Band डायग्राम कैसा होता है, एक एग्जाम्पल लेके चलते हैं। Let us suppose हम बात करते हैं सोडियम की, सोडियम के अगर मैं इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की बात करूं तो sodium has an atomic number of 11, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है one s two, two s two, two p six, three s one. तो यानी कि इसमें कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, देखो आउटर मोस्ट शेल है कॉरेस्पॉन्डिंग टू 3 और थ्री एस में कितने इलेक्ट्रॉन है, 1 इलेक्ट्रॉन है, राइट। तो अगर मैं इसका इलेक्ट्रॉनिक अरेंजमेंट इस तरीके से बनाऊं तो मुझे दिख रहा है कि बाहर वाले शेल में कितना इलेक्ट्रॉन है, सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। अब आप खुद सोचो, हर कोई को, हर किसी को स्टेबल होना है, सोडियम को भी जाहिर सी बात है कि स्टेबल होना है। स्टेबल होने के लिए सोडियम को क्या करना पड़ेगा, इस एक इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालना पड़ेगा। अगर उसने ये एक इलेक्ट्रॉन बाहर निकाल दिया तो क्या हो जाएगा, इसका आउटर कॉन्फ़िगरेशन 6 प्लस 2 8, यानी कि फुल्ली फिल्ड स्टेट हो जाएगा, which is more stable, right. और एक इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालना बहुत मुश्किल काम है, not really, मामूली बात है, जरा सी एनर्जी दो वो एक इलेक्ट्रॉन निकल आएगा, कुछ वैसी कहानी होगी, है ना। हाँ बात तो सही है। अब देखो होता क्या है, ये तो कहानी है एक सोडियम एटम की। जब बहुत सारे किसी एक ऑब्जेक्ट में, किसी एक क्रिस्टल में जिसमें बहुत सारे सोडियम एटम्स हैं, राइट, कोई भी ऑब्जेक्ट जो है उसमें एक सोडियम एटम तो होगा नहीं, उसमें बहुत सारे सोडियम एटम्स होंगे। तो जब ये बहुत सारे सोडियम एटम्स एक दूसरे के पास आते हैं तो क्या होता है, इनके जो ये जो इलेक्ट्रॉन है बाहर वाले उन सब में होते हैं वो एक बाहर का वाला इलेक्ट्रॉन, वो सारे इलेक्ट्रॉन्स इतने करीब आ जाते हैं तो क्या होता है, उनमें रिपल्शन होता है। और बच्चों वो जो रिपल्शन का जितना एनर्जी होता है ना, उतना थोड़ा सा एनर्जी ही काफी होता है कि वो इस एक इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाल दे, ठीक है। तो इसका मतलब इस तरह के कंडक्टर्स के केस में हमें अलग से कोई एक्सटर्नल एनर्जी देने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। क्यों? क्योंकि इनके पास ऑलरेडी ये जो आसानी से निकलने वाले जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ना, वो खुद ही रिपल्शन की वजह से खुद ही निकल आते हैं और बन जाते हैं फ्री इलेक्ट्रॉन्स। और ये फिर फ्री इलेक्ट्रॉन्स कहाँ चले जाते हैं, conduction band में। तो देखो इनका Energy Band डायग्राम कैसा होता है, ये बैलेंस, Valence Band, ये नीचे वाला, ये ऊपर वाला conduction band. बट देखो ये कैसे जुड़े हुए हैं, ये दोनों ओवरलैप कर रहे हैं, यानी कि Valence Band से conduction band में जाने के लिए आपको कोई एनर्जी देने की जरूरत ही नहीं है। तो दोनों बैंड के बीच का जो गैप है, that energy gap is zero, आपको अलग से कोई एनर्जी देने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो इसीलिए ये होते हैं कंडक्टर्स। क्यों? क्योंकि इनको कंडक्टर बनाने के लिए आपको कुछ करना ही नहीं है यार, इनके तो conduction band में अपने आप ही इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और इलेक्ट्रॉन्स होते हैं इसीलिए ये कंडक्ट करते हैं। और ये कहानी सिर्फ सोडियम के नहीं बल्कि सारे मेटल्स की है, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं कहाँ पर, अब हम लोग चलते हैं लेट अस से semiconductors पे, ठीक है। Semiconductors का एक एग्जाम्पल लेते हैं, सिलिकॉन, ठीक है। सिलिकॉन का अगर आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखोगे तो इसके आउटर मोस्ट शेल में होते हैं 4 इलेक्ट्रॉन्स। जैसे देखो यहाँ पे स्ट्रक्चर में भी 1, 2, 3 और 4, ये है यह है चार इलेक्ट्रॉन, ठीक है। अब चार इलेक्ट्रॉन की क्या कहानी है यार, बाहर अगर चार इलेक्ट्रॉन है या तो वो चार और इलेक्ट्रॉन ले और ऐसे वो फुल्ली फिल्ड स्टेट बनाए, या फिर वो इस चार इलेक्ट्रॉन को भी दे दे। तो अब चाहे वो चार इलेक्ट्रॉन ले या चार इलेक्ट्रॉन दे, कहानी is almost the same, correct. तो इनके केस में हम क्या देखते हैं कि यार जो Valence Band और जो conduction band होता है, और let me also tell you, ये चार इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए भी बहुत मामूली बात नहीं है, you need to supply some energy, right. यानी कि Valence Band से conduction band में अगर इलेक्ट्रॉन को भेजना है, मतलब वैलेंस इलेक्ट्रॉन को अगर फ्री इलेक्ट्रॉन बनाना है तो आपको कुछ एनर्जी देनी पड़ेगी। कितनी एनर्जी देनी पड़ेगी? EG which is less than three electron volts, मतलब थ्री इलेक्ट्रॉन वोल्ट से कम एनर्जी आपको देनी पड़ेगी। इसका मतलब थोड़ा बहुत एनर्जी देना पड़ेगा, और जैसे ही आपने ये एनर्जी दे दोगे तो Valence Band से आप इलेक्ट्रॉन को conduction band में कूदा सकते हो, और जब इलेक्ट्रॉन conduction band में पहुंच जाएगा तो वो कंडक्टर की तरह बिहेव करेगा, करेक्ट। तो इसका ये मतलब हुआ कि यार semiconductors का जो होता है उसमें गैप होता है, but that gap is lesser, that energy gap is less than three electron volt, ठीक है, ओके। अब बात करेंगे इंसुलेटर्स की। तो इंसुलेटर्स में बच्चों सेम कहानी है, यहाँ पे गैप तो होता ही है, बल्कि गैप बहुत ज्यादा होता है। So the energy gap is greater than three electron volts, बहुत भयंकर एनर्जी गैप होता है, राइट। तो मतलब यहाँ पर कहानी कैसी है, एग्जाम्पल लो क्लोरीन का। क्लोरीन के आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं? सात इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, राइट। तो देखो कितने हैं, एक दो तीन चार पांच छह सात, सात इलेक्ट्रॉन, समझ रहे हो, सात इलेक्ट्रॉन है। तो क्लोरीन को स्टेबल होने के लिए दो ऑप्शन है, एक ऑप्शन है कि ये एक इलेक्ट्रॉन गेन कर ले और फुल्ली फिल्ड स्टेट बन जाए, दूसरा ऑप्शन है कि ये सात इलेक्ट्रॉन्स को बाहर निकाले। अब यार आप खुद सोचो कौन सा आसान है, एक इलेक्ट्रॉन लेना ही आसान हुआ ना, क्योंकि सात इलेक्ट्रॉन निकालना वहां से आसान बात तो है नहीं, राइट। बट यहाँ पर हमें तो इलेक्ट्रॉन से मतलब इलेक्ट्रॉन को फ्री करना है, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट नहीं करना है। तो यानी कि अगर क्लोरीन में मुझे फ्री इलेक्ट्रॉन्स लाने हैं तो भाई सात इलेक्ट्रॉन्स निकालने पड़ेंगे, ह्यूज अमाउंट ऑफ एनर्जी का इन्वॉल्वमेंट है, तो मतलब almost practically not very possible type का है। इसीलिए इस तरह के जो मटेरियल्स होते हैं जैसे कि क्लोरीन, ये लोग क्या होते हैं, ये इंसुलेटर्स होते हैं, क्योंकि इनमें जो है वैलेंस इलेक्ट्रॉन को फ्री इलेक्ट्रॉन बनाना बहुत ही ज़्यादा चैलेंजिंग टास्क होता है, एंड एज अ रिजल्ट ये कंडक्ट नहीं करते हैं क्योंकि इनमें फ्री इलेक्ट्रॉन्स नहीं होते हैं।
अब हम बात करेंगे Semiconductor के टाइप्स के बारे में। दो टाइप के semiconductors होते हैं, intrinsic semiconductor and extrinsic semiconductor.
सबसे पहले बात करेंगे Intrinsic conductor के बारे में।
सबसे पहले बात करेंगे Intrinsic Semiconductor के बारे में। Intrinsic Semiconductor जिसे प्योर Semiconductor भी कहा जाता है, जिसमें कोई मिलावट नहीं है। मिलावट से क्या मतलब है थोड़ी देर बाद पता चलेगा जब हम Extrinsic Semiconductor के बारे में बात करेंगे, ठीक है। फिलहाल देखते हैं कि यहाँ पे क्या पिक्चर होता है, क्या सिचुएशन रहता है। तो Intrinsic Semiconductor का सिचुएशन कुछ ऐसा रहता है, ये उसका Valence Band है, ये उसका conduction band है, ठीक है। बट उसमें होता कौन है? आमतौर पर एक सरप्राइजिंग बात बताती हूँ कि आमतौर पर अगर टेम्परेचर, रूम टेम्परेचर की बात करें तो ये जो हमारा प्योर Semiconductor होता है ना, ये एक इंसुलेटर की तरह बिहेव करता है, यानी कि इसमें फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं होते हैं। यस, ऐसा क्यों? एग्जाम्पल से समझेंगे, ठीक है। सिलिकॉन का एग्जाम्पल लेते हैं। तो सिलिकॉन के अगर आप आउटर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को देखो, अंदर के इलेक्ट्रॉन्स को छोड़ देते हैं, आउटर मोस्ट शेल में इसके चार इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है। Let us से ये चार इलेक्ट्रॉन्स हैं। अब जब भी मैं किसी भी ऑब्जेक्ट की बात करूंगी वहां एक सिलिकॉन तो होगा नहीं, बहुत सारे सिलिकॉन होंगे, तो सिचुएशन कुछ ऐसा होगा। तो जब खूब सारे सिलिकॉन होंगे तो कुछ इस तरह का सिचुएशन रहेगा, ठीक है। और मैंने क्या बोला है, सब लोग क्या चाहते हैं यार, सबको तो खुशी चाहिए, सबको स्टेबल होना है, स्टेबिलिटी से सबको खुशी मिलती है, है ना। <clears throat> तो सिलिकॉन ने बोला कि भाई एक काम करते हैं, हम लोग सब पड़ोसी हैं, एक दूसरे की मदद करते हैं। तो इस सिलिकॉन ने बोला कि भाई तुम ऐसा करो, तुम अपना ये वाला इलेक्ट्रॉन जो है मेरे साथ शेयर करो, मैं तुम्हारा ये वाला शेयर करता हूँ, मैं तुम्हारे साथ ये वाला शेयर करता हूँ। बोला ठीक है, sounds like a good idea. इस पड़ोसी को बोला कि भाई तू मेरे साथ ये शेयर कर ले, मैं तेरे साथ ये शेयर कर लूंगा। इसको बोला कि भाई मैं ये शेयर कर लूंगा, तुम इसको शेयर कर लो। इसको भी बोला कि भाई तुम इससे ये शेयर कर दो, मैं ये शेयर कर दूंगा, ठीक है। तो अब अगर हम ये बीच वाले सिलिकॉन को देखें तो इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, चार तो इसके खुद के थे और एक एक इन चारों से ले लिया, ले नहीं लिया मतलब शेयरिंग करा लिया, तो टोटल आठ हो गए। तो हमारा सिलिकॉन क्या हो जाएगा, हैप्पी, खुश, आठ इलेक्ट्रॉन बाहर आ गए, और क्या चाहिए, फुल्ली फिल्ड स्टेबल स्टेट। और ये कहानी सिर्फ इस सिलिकॉन की नहीं है, ये कहानी इन सारे सिलिकॉन की है, ठीक है। तो इसका मतलब रूम टेम्परेचर पे सिलिकॉन कैसा है, सिलिकॉन बिल्कुल इतना ज्यादा रूम टेम्परेचर पर सिलिकॉन की इतनी बड़ी मुस्कान है। क्यों? क्योंकि सिलिकॉन का भाई स्टेबल, स्टेबिलिटी पूरी हो रही है, उसका ऑक्टेट पूरा हो रहा है, है ना। बट सोचने वाली बात यह है कि इसका मतलब रूम टेम्परेचर पे क्या हमें सिलिकॉन के पास कोई फ्री इलेक्ट्रॉन दिख रहा है? नहीं दिख रहा है, बिल्कुल भी नहीं दिख रहा है। तो इसीलिए अगर हम Energy Band की बात करें तो यहाँ पर इसके सारे इलेक्ट्रॉन्स किसमें इन्वॉल्व हो गए हैं, बॉन्ड बनाने में इन्वॉल्व हो गए हैं, राइट। फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं है, फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं है मतलब इसका conduction band कैसा रहेगा, खाली रहेगा। लेकिन Valence Band में इलेक्ट्रॉन्स होंगे क्योंकि वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स तो हैं इसके पास, बट वो इलेक्ट्रॉन्स फ्री नहीं हुए हैं क्योंकि वो सारे बॉन्ड में इन्वॉल्व हो गए। ओके, तो इससे क्या प्रूव हुआ कि एक Intrinsic Semiconductor जो होता है वो रूम टेम्परेचर पे, वो रूम टेम्परेचर पे एक इंसुलेटर की तरह बिहेव करता है, ठीक है। लेकिन जैसे ही हम टेम्परेचर बढ़ा देंगे तो हम क्या दे रहे हैं, हम उन्हें एक्चुअली थर्मल एनर्जी प्रोवाइड कर रहे हैं टेम्परेचर बढ़ा के। जैसे ही टेम्परेचर बढ़ाएँगे तो क्या होगा, ये जो बॉन्ड है ना, ये बॉन्ड टूट जाएँगे। बॉन्ड जैसे ही टूट जाएँगे तो हमें क्या मिलेंगे, फ्री इलेक्ट्रॉन्स मिलेंगे। फ्री इलेक्ट्रॉन्स जैसे ही मिलेंगे तो क्या होगा, कंडक्शन होगा। Absolutely correct. तो इसका मतलब टेम्परेचर जब हम बढ़ा देंगे तो क्या होगा, ये वाले जो इलेक्ट्रॉन्स हैं ये कूद के यहाँ पे जा सकते हैं, करेक्ट। The moment electrons कूद के जा सकते हैं तो क्या होगा, इलेक्ट्रॉन का फ्लो होगा जिससे करंट पिक्चर में आएगा, बिल्कुल आएगा। यहाँ पे एक चीज और होगी, जब ये इलेक्ट्रॉन ऊपर चला जाएगा तो इलेक्ट्रॉन पहले जहाँ पे था वहाँ पे एक वैकेंसी क्रिएट हो जाएगी, वहाँ पे एक एम्प्टी जगह क्रिएट हो जाएगी, राइट, जहाँ से, जहाँ पे ये पहले था, करेक्ट। तो उसे हम क्या कहते हैं, ये जो वैकेंसी इलेक्ट्रॉन क्रिएट करता है उसे हम कहते हैं होल। होल समझो गड्ढा, एक खाली गड्ढा क्रिएट कर देते हैं। तो होल जो है ना, कई बार बच्चों के दिमाग में कंफ्यूजन आ जाता है कि होल जो है ना ये कोई पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल है, जो कि वो नहीं है। होल क्या है, होल सिर्फ वो खाली जगह है जो इलेक्ट्रॉन ने क्रिएट किया है। अब इलेक्ट्रॉन चूँकि नेगेटिवली चार्ज था तो उसके चले जाने के बाद जो खाली जगह है that is assumed to be positively charged, ठीक है। तो इसीलिए बाद में आप देखोगे कि होल को ट्रीट ऐसे किया जाता है जैसे कि वो एक पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल है, बट एक्चुअली वो कोई पार्टिकल नहीं है, ठीक है। इसको क्लियर कर लो, ठीक है। तो यहाँ पे बात समझ में आई। तो इसका मतलब जैसे ही मैंने थर्मल एनर्जी प्रोवाइड किया, जैसे ही मैंने टेम्परेचर को बढ़ाया, तो क्या हुआ, इलेक्ट्रॉन होल पेयर जनरेट हुए। वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ पे बार-बार हम ये टर्म यूज करते रहेंगे कि इलेक्ट्रॉन होल पेयर जनरेट हुए, मतलब टेम्परेचर बढ़ाने से क्या हुआ, एक तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन यहाँ चले गए conduction band में, कंडक्शन इलेक्ट्रॉन्स क्रिएट हुए, कंडक्शन इलेक्ट्रॉन्स क्रिएट होने की वजह से यहाँ पे होल्स क्रिएट हुए, तो इसे हम कहते हैं इलेक्ट्रॉन होल पेयर, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या देखते हैं, जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं that is equal to the number of holes, correct. क्यों? क्योंकि देखो ना, जितने conduction band में इलेक्ट्रॉन, जैसे अगर ये दो इलेक्ट्रॉन कूद के यहाँ पे गया तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स दो, नंबर ऑफ होल्स कितने क्रिएट हुए, दो ही क्रिएट हुए, करेक्ट। तो इसे कई बार N H is equal to N E ऐसे डिनोट करते हैं हम, ओके। तो नंबर ऑफ होल्स या फिर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, इसे कहा जाता है इंट्रिंसिक कैरियर कॉन्सेंट्रेशन, मतलब ये दोनों की वैल्यू बराबर ही होती है और इसे हम कहते हैं N I, that is intrinsic carrier concentration.
तो अब बात करेंगे हम Intrinsic Semiconductor में टोटल करंट के बारे में। तो क्या देखा हमने, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन होल पेयर जनरेट हुए। इलेक्ट्रॉन चूंकि फ्लो कर रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है इलेक्ट्रॉन की वजह से यहाँ पे होगा electron current, flow of electrons की वजह से, और फ्लो ऑफ होल्स की वजह से होगा होल करंट। क्या मैंने सही बोला? मैंने गलत बोला। होल्स कैसे फ्लो करेंगे यार, होल क्या है, होल कोई पार्टिकल तो है ही नहीं, होल तो एम्प्टी स्पेस है जो इलेक्ट्रॉन ने क्रिएट किया। तो फिर होल करंट क्या हुआ, अच्छे से समझना। तो बच्चों सिलिकॉन का पिक्चर तो कुछ इस तरह का था, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या हुआ, मैंने let us से मैंने बोला कि यार ये जो एक इलेक्ट्रॉन है ना, ये इलेक्ट्रॉन लेट से यहाँ से निकल गया, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये बॉन्ड ब्रेक हो गया, तो लेट से ये इलेक्ट्रॉन निकल गया। एक एग्जाम्पल दे रही हूँ समझाने के लिए। जैसे ही ये इलेक्ट्रॉन निकल गया तो इस वाली जगह पे क्या हो गया, एक होल क्रिएट हो गया, ठीक है, खाली जगह क्रिएट हो गया। अब होल मैंने क्या बोला था, चूंकि वहां से इलेक्ट्रॉन जा चुका है तो वो कैसा होता है, वो पॉजिटिव चार्ज हो जाता है, ठीक है। तो अब इसका जो पड़ोसी इलेक्ट्रॉन है ये चूंकि नेगेटिवली चार्ज है तो जाहिर सी बात है कि ये इधर अट्रैक्ट होगा, तो ये वाला इलेक्ट्रॉन कूद के यहाँ चला गया, ठीक है, उस होल को ऑक्यूपाई करने। जैसे ही ये कूद के चला गया तो इसके जगह पे क्या बन गया, ये वाली जगह पे बन गया होल, ठीक है। अब चूंकि होल यहाँ पे बन गया, अब क्या होगा, यहाँ इसके पास कोई पड़ोसी इलेक्ट्रॉन जो है वो अट्रैक्ट होके यहाँ पे आ जाएगा। जैसे ही पड़ोसी कूदेगा तो यहाँ पर क्या क्रिएट हो जाएगा, होल। तो आप देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, कूद तो इलेक्ट्रॉन रहा है बट बेसिकली इसको देखने का एक नजरिया ये भी है कि होल पहले यहाँ था, फिर यहाँ आया, फिर यहाँ आया, और इस तरीके से हम एक विजुअलाइज करते हैं इसको as a movement of hole. But let me tell you, hole move कर नहीं रहा है, मूव इलेक्ट्रॉन ही कर रहा है, बट इलेक्ट्रॉन के मूव करने की वजह से जो होल का जो मूवमेंट हो रहा है that is called hole current, ठीक है, याद रहेगा ये कॉन्सेप्ट, वेरी गुड। तो यहाँ पर जब हम टोटल करंट की बात करेंगे एक Intrinsic Semiconductor में, so the total current is because of the electron current, जो कंडक्शन इलेक्ट्रॉन्स हैं उनके मूवमेंट की वजह से जो करंट है वो है, प्लस the whole current, मतलब Valence Band में जो होल्स रह गए हैं उन होल्स के मूवमेंट की वजह से जो करंट हो रहा है। होल्स का मूवमेंट मतलब जो होल्स क्रिएट करने का सीक्वेंस है, that sequence, ठीक है। तो ये था हमारा Intrinsic Semiconductor. तो यहाँ पर हमने क्या सीखा, Intrinsic Semiconductor के अंदर हमने दो प्रोसेसेस की बात की, मतलब कब ये Semiconductor कंडक्ट करता है। पहला तो तब जब हम इसको थर्मल एनर्जी प्रोवाइड करते हैं। थर्मल एनर्जी प्रोवाइड करने से क्या होता है, thermal generation of conduction electrons and holes. जैसे ही हम टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो इसमें कंडक्शन इलेक्ट्रॉन्स और होल्स क्रिएट हो जाते हैं। ओके, अगर आप टेम्परेचर को घटा दोगे, मतलब उल्टा प्रोसेस, तो क्या होगा, यही इलेक्ट्रॉन्स और होल्स वापस रिकम्बाइन कर जाएंगे। जब ये रिकम्बाइन कर जाएंगे तो वापस हमारे पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स नहीं होंगे और वापस ये कंडक्ट नहीं करेगा। तो कुल मिला के बच्चों हमारे Intrinsic Semiconductor की कहानी यूं थी, ठीक है। एक बार फिर से रिकैप, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट हैं ये। Intrinsic Semiconductor की क्या कहानी थी, it behaves as an insulator At T is equal to zero kelvin, ठीक है, जब टेम्परेचर जीरो केल्विन है तो ये कैसे बिहेव करेगा? ये इंसुलेटर की तरह बिहेव करेगा। क्यों? क्योंकि सिचुएशन कुछ ऐसा रहेगा, T is equal to zero kelvin में सारे जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो कहाँ रहेंगे? वो बॉन्ड बनाने में बिजी हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन है ही नहीं, इसीलिए conduction band खाली है, ठीक है। तो फिर कौन करेगा कंडक्ट? कोई नहीं करेगा, ये इंसुलेटर की तरह बिहेव करेगा। लेकिन जब हम टेम्परेचर को बढ़ा देते हैं at T greater than zero kelvin, क्या होता है? थर्मल एनर्जी मिलने की वजह से जनरेट होते हैं इलेक्ट्रॉन होल पेयर्स, और इलेक्ट्रॉन होल पेयर्स की वजह से हमारे पास इलेक्ट्रॉन करंट और होल करंट आ जाता है, जिसकी वजह से करंट कंडक्ट करता है ये। तो ये कंडक्टर की तरह बिहेव करता है। देखो यहाँ पे क्या होता है, देखो यहाँ पे आप देख रहे हो ये इलेक्ट्रॉन्स थे, राइट। यहाँ देखो आप देख रहे हो चार इलेक्ट्रॉन्स ऊपर जा चुके हैं, जो ऊपर जा चुके हैं उसकी वजह से यहाँ पे क्या बन गए हैं, यहाँ पे बन गए हैं होल्स। तो यहाँ ये होल्स हैं और ये क्या है, कंडक्शन इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो इनकी वजह से अब हमारा करंट जनरेट होता है और ये कंडक्टर की तरह बिहेव करता है।
तो Extrinsic Semiconductor क्या होगा? अगर Intrinsic Semiconductor वो था जो बिल्कुल प्योर था, तो एक्सट्रिंसिक क्या होगा? जो प्योर नहीं होगा, जो इम्प्योर है। और इसको इम्प्योर हमने बनाया कैसे? इसमें इम्प्योरिटी डाल के। यस, तो Extrinsic Semiconductor वो होता है जिसमें सूटेबल इम्प्योरिटी डाला जाता है इन स्मॉल अमाउंट्स, ठीक है। अब इम्प्योरिटी डाल रहे हैं उसमें भी सूटेबल होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। जैसे मान लो अगर किसी को गोलकी में मिलावट करनी है, ठीक है, अब गोलकी के अंदर मिलावट करने के लिए अगर कोई बड़ा बड़ा लाल रंग का पत्थर डाल देगा तो is that a suitable impurity? नहीं, वो तो तुरंत दिख जाएगा कि कुछ डला हुआ है इसमें अलग से, राइट। तो उसमें अगर किसी को मिलावट करनी है तो वो सूटेबल साइज का कोई पार्टिकल डालेगा जिसका कलर और अपीयरेंस कुछ कुछ गोलकी के जैसा है, राइट। तो वो होगा सूटेबल इम्प्योरिटी। वैसे आप ये सब मिलावट करना मत, this is just an example, ठीक है। तो उसी तरह से Extrinsic Semiconductor में क्या किया जाता है, बहुत थोड़े अमाउंट में सूटेबल इम्प्योरिटी डाला जाता है। थोड़ा अमाउंट मतलब बहुत ही थोड़ा, मतलब you can say a few in a million, a few parts per million. Parts per million समझते हो, मतलब एक पार्ट एक मिलियन पार्ट में। तो मतलब अगर एक मिलियन यानी कि टेन टू द पावर सिक्स अगर गोलकी है तो उसमें एक दो डाल दिया कुछ इम्प्योरिटी, तो इतने कम क्वांटिटी में डाला जाता है इम्प्योरिटी, ठीक है। अब सवाल उठता है कि भाई ये इम्प्योरिटी हम ऐड क्यों करते हैं? To increase the conductivity. कैसे, ये थोड़ी देर में समझ आएगा, ठीक है। तो ये जो प्रोसेस होता है जिसमें हम जानबूझ के इम्प्योरिटी को ऐड करते हैं Semiconductor में, इसे कहा जाता है डोपिंग। जो इम्प्योरिटी ऐड होती है उसे कहा जाता है Dopant, और इस तरह के Semiconductor को कहा जाता है डोप्ड Semiconductor.
तो बच्चों अभी हम लोग बात कर रहे थे कि Extrinsic Semiconductor में होता है क्या, इम्प्योरिटी। तो चलो देखते हैं कि कौन होता है एक सूटेबल इम्प्योरिटी या सूटेबल Dopant, है ना।
तो यहाँ पर देखो semiconductor एटम कौन होता है? जिसके आउटरमोस्ट शेल में चार इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। अब आप सोच रहे हो कि मैम ने यहाँ पीरियोडिक टेबल क्यों लगा रखा है, रीजन है तभी लगा रखा है, है ना। तो हम देखते हैं कि ये वाला जो ग्रुप है ना, जिसमें कार्बन है, सिलिकॉन है, जर्मेनियम है, ये सब कौन है? Semiconductors है, ठीक है। अब इनके साथ अगर एक इम्प्योरिटी ऐड करनी है, गोलकी का एग्जाम्पल याद है ना, तो उस इम्प्योरिटी का जो साइज है वो लगभग इनके साइज के कंपेरेबल होना चाहिए, ठीक है। हमें क्या पता है, ग्रुप में हम नीचे जाते जाते हैं तो क्या होता है, एटॉमिक साइज बढ़ते जाता है, इंक्रीज होता है। पीरियड में लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो एटॉमिक साइज थोड़ा थोड़ा कम होता है, ठीक है। तो इसका मतलब है अगर सिलिकॉन के साथ मुझे इम्प्योरिटी डालनी है तो या तो मैं एल्यूमिनियम को डाल सकती हूँ या फिर मैं फॉस्फोरस को डाल सकती हूँ, क्योंकि एल्यूमिनियम और फॉस्फोरस इसके नियरेस्ट है। हालाँकि एल्यूमिनियम का साइज सिलिकॉन से होगा तो थोड़ा सा बड़ा, सिमिलरली फॉस्फोरस का साइज सिलिकॉन से थोड़ा सा छोटा होगा, बट एटलीस्ट सबसे नियरेस्ट कंपेरेबल साइज के यही होंगे, ठीक है। तो इसीलिए जो semiconductor एटम होते हैं इनमें या तो हम ये ग्रुप 13 वाले एलिमेंट्स को ऐड करते हैं एज इम्प्योरिटी या फिर ग्रुप 15 वालों को ऐड करते हैं एज इम्प्योरिटी, ठीक है। तो जिस Extrinsic semiconductor में हम ग्रुप 5 इंप्योरिटी ऐड करते हैं, ग्रुप 5 बोले तो ऐसे तो 18 ग्रुप्स होते हैं, बट चूँकि बीच वाले ट्रांजिशन मेटल होते हैं तो हम ग्रुप 1 2 3 4 5 6 7 8 ऐसे बोलते हैं, राइट। तो अगर हमने ग्रुप 5 इंप्योरिटी ऐड की तो जिस तरह का Extrinsic semiconductor हमें मिलता है उसे हम कहते हैं एन टाइप, ठीक है। ग्रुप 5 को ऐड किया तो हमें एन टाइप मिलता है, और अगर हमने ग्रुप 3 इंप्योरिटी ऐड किया तो हमें मिलता है P-type semiconductor, ठीक है। पी टाइप क्यों कहते हैं, एन टाइप क्यों कहते हैं, ये धीरे धीरे समझ में आएगा, एक एक करके दोनों को डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो अभी तक की कहानी क्लियर हो गई। कहानी कुछ यूँ है कि देखो सारे प्लस फोर वाले हैं, सारे semiconductor एटम हैं, बट बीच में हमने एक डाल दिया, क्या कर दिया, मिलावट। सिमिलर साइज का एक पेंटावैलेंट इंप्योरिटी हमने ऐड कर दिया। पेंटावैलेंट इंप्योरिटी ऐड हुई है, यानी कि ये किस तरह का Extrinsic semiconductor है, ये है N-type Extrinsic semiconductor, ठीक है। तो चलो देखें N-type Extrinsic semiconductor में क्या चल रही होती है, है ना, ठीक है। तो देखो मैंने क्या बोला था, एन टाइप कंडक्टर में किस तरह का इंप्योरिटी होगा, पेंटावैलेंट इंप्योरिटी, यानी कि ग्रुप 5 इंप्योरिटी। एक एग्जाम्पल के साथ समझेंगे। ये देखो यहाँ पे है ना ग्रुप 5 इंप्योरिटी, प्लस 5 वाला पेंटावैलेंट इंप्योरिटी डाल दिया है हमने बीच में, है ना। Let us suppose एक पेंटावैलेंट एटम की बात करते हैं, let's talk about phosphorus. Phosphorus का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा, one S two, two S two, two P six, three S two, three P three. तो इसका जो outermost shell corresponding to n is equal to three, इसमें टोटल कितने इलेक्ट्रॉन है? पाँच इलेक्ट्रॉन्स है, ठीक है। अब हमने क्या किया है, इस फॉस्फोरस को सिलिकॉन की जगह पे डाल दिया है, है ना। तो अब सिलिकॉन का जो ये वाला स्ट्रक्चर है, इस तरह का जो अरेंजमेंट है, इस अरेंजमेंट के लिए सिलिकॉन को कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स चाहिए थे? चार। लेकिन फॉस्फोरस के पास कितने हैं? पाँच। यानी कि फॉस्फोरस के पास क्या है, एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है, है एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन, ठीक है। ये एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन इसे चाहिए नहीं है। एट द सेम टाइम ये एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन कैसा इलेक्ट्रॉन है? वैलेंस इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो अब हम जिस भी सैंपल की बात कर रहे हैं वहाँ एक फॉस्फोरस तो हमने डाला नहीं है यार। अब गोलकी का एक दस किलो गोलकी है, उसके अंदर हमने एक इंप्योरिटी तो डाला नहीं होगा, कुछ इंप्योरिटीज तो डाले ही हैं, राइट। तो यानी कि उन सब इंप्योरिटीज के साथ ये एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन फ्री में मिल रहा है हमें। एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन बोले तो फ्री इलेक्ट्रॉन, फ्री इलेक्ट्रॉन बोले तो क्या, आसानी से ये कंडक्ट कर सकते हैं, राइट। इन इलेक्ट्रॉन्स को हम आसानी से conduction band में भेज सकते हैं, करेक्ट। तो क्या ये कंडक्ट करेगा? बिल्कुल करेगा। तो अब आपको समझ में आ रहा है कि किस तरह से इंप्योरिटी के डालने से हम कंडक्टिविटी को इंक्रीज कर सकते हैं, राइट। टेम्परेचर बढ़ाए बिना भी अब हमारे पास थोड़े एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स होंगे जो कंडक्ट कर सकते हैं, ठीक है। और इसी तरह से, इसी वजह से इनफैक्ट हम इंप्योरिटीज ऐड करते हैं, ठीक है। तो ऐसे वाले सिचुएशन में, यानी कि ये जो एन टाइप कंडक्टर्स होते हैं, इसमें क्या होता है, number of electrons is greater than the number of holes. ऐसा क्यों? जैसे मान लो अगर हमने टेम्परेचर बढ़ाया भी, थर्मल एनर्जी प्रोवाइड भी किया, तो इलेक्ट्रॉन होल पेयर्स जनरेट होंगे, बट ये इलेक्ट्रॉन्स तो उनके बावजूद और हैं, ये एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स है। तो यानी कि टोटल नंबर ऑफ जो इलेक्ट्रॉन्स है वो any time total number of holes से ज्यादा होंगे यहाँ पर। बात समझ में आ रही है? ग्रेट, ठीक है। तो यहाँ पर मेजॉरिटी कैरियर्स कौन होगा? अब इलेक्ट्रॉन चूँकि होल से ज्यादा है तो यहाँ पर मेजॉरिटी कैरियर्स होंगे इलेक्ट्रॉन्स और यहाँ पे माइनॉरिटी कैरियर्स होंगे होल्स, ठीक है। अब देखो इसको याद कैसे रखना है कि एन टाइप में ये चीजें होती हैं। एन टाइप कंडक्टर, एन से नेगेटिव, नेगेटिवली चार्ज होता है इलेक्ट्रॉन, तो एन टाइप semiconductor में मेजॉरिटी कैरियर कौन होते हैं? इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है। अब देखो इससे आप ऐसे भी याद रख सकते हो, एन टाइप एन से नेगेटिव यानी कि मेजॉरिटी कैरियर कौन होगा? नेगेटिवली चार्ज्ड इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। अगर इलेक्ट्रॉन्स मेजॉरिटी कैरियर्स हैं यानी कि इंप्योरिटी कोई ऐसा है जो एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन दे रहा है। एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन कौन दे सकता है? जो पेंटावैलेंट हो, क्योंकि उसके पास चार के अलावा एक एक्स्ट्रा वैलेंस इलेक्ट्रॉन होता है, ठीक है। इस मेमोरी टिप्स आपको याद रहेगी तीनों चीजें कि एन टाइप में पेंटावैलेंट इंप्योरिटी होता है और एन टाइप में मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स कौन होते हैं? इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। तो अब समझ तो आ गया कि होता क्या है। अब देख लेते हैं इसका Energy Band डायग्राम। अगर Energy Band डायग्राम देखोगे तो यहाँ पर एक एक्स्ट्रा एनर्जी लेवल होती है जिसे हम कहते हैं डोनर एनर्जी लेवल, ईडी।
ये ईडेड एनर्जी लेवल क्या होता है? ये जो एक्स्ट्रा जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ना, ये जो एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ये इनका एनर्जी लेवल है। देखो इनका एनर्जी लेवल जो है conduction band के एनर्जी लेवल के कितना पास है। conduction band से ये सिर्फ 0.01 इलेक्ट्रॉन वोल्ट दूर है, यानी कि ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है ये बड़ी ही आसानी से कंडक्ट करने लग जाते हैं। ये डायग्राम भी यही शो कर रहा है। जैसे Valence Band से इसको वहां तक जाने के लिए तो इतना ईजी एनर्जी देना पड़ेगा, एनर्जी गैप जितना है उतना एनर्जी देना पड़ेगा, बट जो ऑलरेडी फ्री बैठे हैं वो इस ईडी एनर्जी लेवल पे है जो आसानी से कभी भी फुदक के चले जाएंगे conduction band में। ठीक है ना, बात समझ में आई? ओके। यहाँ एक और खास बात यह है कि इस तरह की जो इम्प्योरिटी होती है उस इम्प्योरिटी को हम क्या कहते हैं? ऐसे इम्प्योरिटी को हम कहते हैं डोनर इम्प्योरिटी। क्यों कहते हैं, समझाने की जरूरत है क्या? I don't think so. Donor impurity क्यों कहते होंगे? क्योंकि इनके पास एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन होता है जो ये डोनेट कर सकते हैं, इसीलिए इन्हें कहा जाता है डोनर इम्प्योरिटी। और इसीलिए देखो इस एनर्जी लेवल का नाम भी है डोनर एनर्जी लेवल। तो चलो अब ऑन सिमिलर लाइंस बात करते हैं P-type semiconductor का। पी टाइप में क्या होता है? पी टाइप में होता है ट्राईवैलेंट इंप्योरिटी। कैसी इंप्योरिटी होती है? देखो प्लस थ्री वैलेंसी वाली इंप्योरिटी होती है। ठीक है, एक एग्जाम्पल लेते हैं। Let us talk about say aluminium. Hmm, aluminium का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा one s two, two s two, two p six, three s two, three p one. ठीक है, तो इसमें कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हैं corresponding to n is equal to three? देखो कितने हैं, टोटल तीन वैलेंस इलेक्ट्रॉन है। ठीक है, अब इस एल्यूमिनियम को हमने सिलिकॉन की जगह पे बिठा दिया। सिलिकॉन के पास होते थे चार इलेक्ट्रॉन, बट इसके पास कितने हैं? सिर्फ तीन ही है। तो चौथा वाला क्या है? खाली है, एम्प्टी स्पेस है, जहां पे इलेक्ट्रॉन होना चाहिए था इलेक्ट्रॉन नहीं है, तो यानी कि वहां पे क्या है? होल है। ये बेसिकली क्या है? होल है। ठीक है, तो इसका मतलब इस तरह के सेटअप में हमारे पास क्या रहेगा? एक्स्ट्रा में इलेक्ट्रॉन्स नहीं रहेंगे, एक्स्ट्रा होल्स रहेंगे, राइट। तो यानी कि ऐसे सेटअप में क्या होगा, हमारा नंबर ऑफ होल्स जो है that will be greater than number of electrons, क्योंकि अगर हम थर्मल एनर्जी प्रोवाइड करेंगे तो इलेक्ट्रॉन होल पेयर जनरेट होंगे, जितने इलेक्ट्रॉन्स जनरेट होंगे उतने होल्स जनरेट होंगे, बट उनके अलावा ये जो होल्स हैं ये एक्स्ट्रा रहेंगे, which means net net number of holes will be greater than number of electrons. बात समझ में आई? ग्रेट। अब देखो और यहाँ पे क्या होगा। अब यार ये यहाँ पे इसके पास चूंकि होल है तो ये क्या करेगा, ये नेबर वाले इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा, अपने तरफ अट्रैक्ट करेगा, है ना। बगल वाला जो इलेक्ट्रॉन है वो सोचेगा उधर होल है, चलो जाके वहां पे बैठ जाते हैं हम, क्योंकि हम नेगेटिवली चार्ज है, होल पॉजिटिवली चार्ज है। तो यानी कि ये इलेक्ट्रॉन देने में तो लगा हुआ है ही नहीं, क्योंकि इसके पास तो इलेक्ट्रॉन है ही नहीं देने के लिए। तो ये क्या करता है, पड़ोसियों से बल्कि इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर लेता है। तो इस तरह के इम्प्योरिटी को हम क्या कहते हैं, एक्सेप्टर इम्प्योरिटी।
और चूंकि ये इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर लेता है तो ये नेगेटिवली चार्ज्ड इमोबाइल आयन बन जाता है। ठीक है, यहां तक कहानी क्लियर है? बिल्कुल क्लियर है। तो देखो पी टाइप Semiconductor में क्या होता है, जैसे कि मैंने बोला यहाँ पे होल्स ज्यादा होते हैं, तो इसीलिए यहाँ पर मेजॉरिटी कैरियर्स होते हैं होल्स और माइनॉरिटी कैरियर्स होते हैं इलेक्ट्रॉन। याद कैसे रखोगे, P type, P for positive, यानी कि पॉजिटिवली चार्ज होल्स यहाँ पे मेजॉरिटी कैरियर्स हैं। चूंकि होल्स यहाँ पे मेजॉरिटी कैरियर्स हैं तो इसका मतलब इंप्योरिटी कोई ऐसा होगा जिसमें वैलेंस इलेक्ट्रॉन सिलिकॉन से कम है, यानी कि जिसमें वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स थ्री है, यानी कि ट्राइवैलेंट इंप्योरिटी। याद रहेगा इस तरीके से, ग्रेट। अब देखते हैं इसका energy band. Energy band diagram में देखो क्या फर्क है। यहाँ पर जो है ना एक एक्सेप्टर एनर्जी लेवल क्रिएट हो गया है और ये एक्सेप्टर एनर्जी लेवल जो है this is near to the valence band, ये Valence Band के करीब है। क्यों? ये जो एनर्जी लेवल है ये Valence Band के करीब क्यों है, conduction band के करीब कैसे होगा? क्योंकि इनके पास तो इलेक्ट्रॉन्स हैं ही नहीं यार। उनके केस में क्या था, एन टाइप के केस में उनके पास इलेक्ट्रॉन्स थे जो आसानी से वो डोनर लेवल से कंडक्शन लेवल पे चले जा रहे थे। इनके पास तो इलेक्ट्रॉन्स है ही नहीं, बल्कि इनके पास क्या है, होल्स है। ठीक है, और वो होल्स इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट कर रहे हैं। तो अब जो इलेक्ट्रॉन है वो यहां से ये वाले ई, ई ए जो एक्सेप्टेड लेवल है, देखो इस एनर्जी लेवल के करीब ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं ये चले गए हैं। क्यों? क्योंकि ये पड़ोसियों के इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं, राइट। तो ये कॉन्सेप्ट को याद रखना है कि पी टाइप कंडक्टर में जो एक्सेप्टर एनर्जी लेवल बनता है that is very near to the valence band, क्योंकि यहाँ पर एक्स्ट्रा कौन होते हैं, होल्स होते हैं। तो वो होल्स एनीवेज कंडक्ट तो कर नहीं सकते हैं, मतलब वो होल्स तो conduction band में जाएंगे नहीं, राइट। तो ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया, Energy Band डायग्राम समझ में आ गया। ओके, आगे बढ़ेंगे। तो बच्चों यहाँ पे देखेंगे एक quick comparison between N type and P type semiconductor. ठीक है, तो एन टाइप के केस में क्या हो रहा था, हमारे पास डोनर इंप्योरिटी थी, donor energy level, donor impurity यहाँ पे एक्सेस इलेक्ट्रॉन्स थे और ये इलेक्ट्रॉन्स की एनर्जी लेवल यहाँ पे थी which is very close to the conduction band. दूसरी तरफ पी टाइप कंडक्टर के केस में एक्सेप्टर इंप्योरिटी थी और एक्सेप्टर एनर्जी लेवल जो था that was very close to the valence band. ठीक है, तो ये दोनों के बैंड डायग्राम में फर्क था। ठीक है, अगर हम बात करें इक्विलिब्रियम की, ठीक है, क्योंकि हमने Intrinsic Semiconductor भी पढ़ा, हमने Extrinsic Semiconductor भी पढ़ा, तो अगर हम एक इक्विलिब्रियम की बात करें तो number of electrons into number of holes is equal to intrinsic carrier concentration का स्क्वायर। मतलब Intrinsic Semiconductor में तो नंबर ऑफ होल्स और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बराबर होते थे, ठीक है, लेकिन Extrinsic Semiconductor में ऐसा नहीं होता है, इसमें नंबर ऑफ होल्स अलग है और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स अलग है। बट अगर हम एक इक्विलिब्रियम की बात करें तो वहां पर हम कह सकते हैं कि एक्सट्रिंसिक का N E into N H is actually equal to intrinsic का एन आई का होल। तो चलो बच्चों अब हम देखेंगे एक सुपर डुपर इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसे हम कहते हैं P N junction. P N junction बनता कैसे है? बहुत सिंपल है।
पी टाइप और एन टाइप को बैक टू बैक कनेक्ट कर दो, बन जाएगा P n junction. बहुत सिंपल भी है। क्या किया हमने, एक पी टाइप लिया, एक एन टाइप Semiconductor लिया, ठीक है। क्या किया, दोनों को बैक टू बैक लगा दिया, ऐसे एक पी टाइप एक N type back to back लगा दिया, बन गया P N junction. But P N junction बनाते समय होता क्या है, अंदर क्या क्या खिचड़ी पक रही होती है, ये समझना जरूरी है। तो चलो समझते हैं। मैंने क्या बताया था, P type, P for positive, यानी कि इसमें पॉजिटिव चार्ज ज्यादा होते हैं। पॉजिटिव चार्ज बोले तो इसमें नंबर ऑफ होल्स ज्यादा होते हैं, ठीक है। दूसरी तरफ N type, N for negative, इसमें नेगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रॉन्स ज्यादा होते हैं, तो इसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ज्यादा होते हैं, ठीक है। अब जब हम इन दोनों को बैक टू बैक अटैच कर देते हैं, बैक टू बैक लगा देते हैं, तो क्या होगा, तब होता है एक फेनोमेनन जिसे हम कहते हैं डिफ्यूजन। डिफ्यूजन क्या होता है? डिफ्यूजन का मतलब ही होता है कोई भी सब्सटेंस जहां पे उसका कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है, वहां से जहां पे उसका कॉन्सेंट्रेशन कम है उस तरफ तब तक फ्लो करता रहेगा जब तक दोनों तरफ कॉन्सेंट्रेशन बराबर ना हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पर भी कुछ ऐसा ही होता है। यहाँ पे क्या होता है, अब देखो ध्यान से देखना, अब पी टाइप में ज्यादा क्या है, होल्स ज्यादा है, तो होल्स जो है ये क्या करते हैं, जैसे पी टाइप में होल्स ज्यादा है, ठीक है, इसका ये मतलब नहीं कि इसमें इलेक्ट्रॉन्स हैं ही नहीं, इलेक्ट्रॉन्स भी हैं बट होल्स ज्यादा हैं। तो ये होल्स जो हैं वो पी से एन की तरफ मूव करने लगते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होता है, जो होल्स होते हैं ये कहाँ से कहाँ डिफ्यूज करते हैं, होल्स डिफ्यूज करते हैं फ्रॉम पी टू एन। ठीक उसी तरीके से जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ये ज्यादा कहाँ पे होते हैं, एन साइड में होते हैं, तो ये कहाँ से कहाँ डिफ्यूज करते हैं, फ्रॉम एन टू पी। अब जब ऐसा हो रहा होता है तो क्या होता है, अब पी टाइप में से होल्स जो हैं वो उधर जा रहे हैं, राइट। तो पी टाइप में बच क्या जा रहा है, पी टाइप में बच जा रहा है इलेक्ट्रॉन्स, जो नेगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रॉन्स थे वो यहाँ पे जमा होते जा रहे हैं, राइट। और ये जमा होते होते देखो ये जो है ना यहाँ तक पूरा पी टाइप ही था, ठीक है। तो देखो लेकिन पी टाइप के कॉर्नर पे यहाँ पे देखो इलेक्ट्रॉन्स जमा हो गए। जमा क्यों हो गए, क्योंकि इन इलेक्ट्रॉन्स को अकेले छोड़ करके जो होल्स हैं वो आगे निकल गए, एन साइड की तरफ चले गए, है ना। तो बच गया कौन, नेगेटिव चार्जेस बच गए। और ये कैसे नेगेटिव चार्जेस हैं, ये इमोबाइल नेगेटिव चार्जेस हैं। इमोबाइल क्यों, क्योंकि ये अपने सराउंडिंग पार्टिकल से अटैच्ड है तो ये मूव भी नहीं कर सकते, तो ये immobile negative charges P side पे रह गए। तो ये बनाता है space charge region P side का, ठीक है, नेगेटिव स्पेस चार्ज रीजन, ठीक है। इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं स्पेस चार्ज रीजन। टर्म्स याद रखना है बच्चों, ठीक है। ठीक उसी तरीके से एन साइड में क्या हो रहा था, एन साइड से जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो पी साइड की तरफ आ गए, तो एन साइड में बचा क्या, पॉजिटिव चार्जेस रह गए। ये देखो ये पॉजिटिव चार्जेस रह गए, तो ये पॉजिटिव चार्जेस बना देते हैं पॉजिटिव स्पेस चार्ज रीजन।
ठीक है, क्लियर है यहाँ तक? अब ये जो इमोबाइल पॉजिटिव और नेगेटिव चार्जेस हैं ये सारे देखो एक जंक्शन पे जमा हो गए हैं, तो इस रीजन को कहा जाता है डिप्लीशन रीजन। ठीक है, very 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 important. Depletion region क्या होता है? Space charge region on either side of the junction. Junction के दोनों साइड में, मतलब ये जो जंक्शन है इसके दोनों साइड में जो नेगेटिव स्पेस चार्ज रीजन है, पॉजिटिव स्पेस चार्ज रीजन है, ये दोनों को इकट्ठे हम कहते हैं डिप्लीशन रीजन। ठीक है, ओके। अच्छा, तो यहाँ पर हुआ क्या एग्जैक्टली, क्या हुआ यहाँ पे? जब हमने पी टाइप और एन टाइप को बैक टू बैक कनेक्ट कर दिया तो हुआ क्या, बताओ क्या हुआ? डिफ्यूजन हुआ। किसका डिफ्यूजन हुआ? मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स का। ये सारे टर्म्स से वाकिफ हो जाओ। डिफ्यूजन क्या होता है समझ में आ गया। मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स क्या होता है? एन साइड का, एन टाइप का मेजॉरिटी चार्ज कैरियर है इलेक्ट्रॉन, पी टाइप का मेजॉरिटी चार्ज कैरियर है होल्स। तो यहाँ पे किसका डिफ्यूजन हुआ? पी टाइप में, पी साइड में होल्स मेजॉरिटी में थे तो होल्स डिफ्यूज किए, एन साइड में इलेक्ट्रॉन्स मेजॉरिटी में थे तो इलेक्ट्रॉन्स डिफ्यूज किए, करेक्ट। तो जैसे ही हमने पी टाइप और एन टाइप को बैक टू बैक कनेक्ट किया तो सबसे पहले क्या हुआ, जो मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स थे उनका डिफ्यूजन हुआ, और उनका डिफ्यूजन होने की वजह से क्या हुआ, डिप्लीशन रीजन क्रिएट हुआ। ये जो स्पेस चार्ज रीजन है ये बना क्यों? ये बना इसीलिए क्योंकि डिफ्यूजन हुआ मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स का, राइट। तो इस तरीके से बना हमारा P N junction. तो अब ये डिफ्यूजन की वजह से क्या हो रहा है, डिफ्यूजन की वजह से डिप्लीशन रीजन बन रहा है। अब डिफ्यूजन जब तक कंटिन्यू रहेगा तब तक क्या होता रहेगा, मेरा जो ये डिप्लीशन रीजन है ये वाइड होता जाएगा, है ना। जितना ज्यादा डिफ्यूजन होगा उतना ही ज्यादा नेगेटिव चार्जेस इधर बचे रह जाएंगे, उतना ही ज्यादा पॉजिटिव चार्जेस इधर बचे रह जाएंगे, और जितने ज्यादा नेगेटिव और पॉजिटिव इमोबाइल चार्जेस इकट्ठा होते जाएंगे, मेरा ये जो डिप्लीशन रीजन है इसका क्या होगा, विड्थ बढ़ता जाएगा। ठीक है, ये बात समझ में आई। लेकिन अब इसका एक दूसरा पहलू भी है। अब जैसे जैसे ये डिप्लीशन रीजन बनता जा रहा है, क्या आप नोटिस कर रहे हो कि इस डिप्लीशन रीजन के अंदर, अगर आप इस डिप्लीशन रीजन पे फोकस करो, इसके अंदर भी एक तरफ पॉजिटिव और एक तरफ नेगेटिव इकट्ठा होता जा रहा है। तो एक तरफ पॉजिटिव एक तरफ नेगेटिव इकट्ठा हो जाने से क्या होगा, इस डिप्लीशन रीजन की वजह से एस्टैब्लिश हो जाएगा इलेक्ट्रिक फील्ड। इलेक्ट्रिक फील्ड कब एस्टैब्लिश होता है? एक तरफ सारा पॉजिटिव एक तरफ सारा नेगेटिव, तो इलेक्ट्रिक फील्ड एस्टैब्लिश हो गया। इलेक्ट्रिक फील्ड के एस्टैब्लिश हो जाने से क्या होगा, पिक्चर में आ जाएगा ड्रिफ्ट करंट।
ड्रिफ्ट करंट किसको कहते हैं? अब इलेक्ट्रिक फील्ड चूँकि एस्टैब्लिश हो गया तो जो नेगेटिवली चार्ज्ड है, यानी कि जो इलेक्ट्रॉन्स हैं, वो इलेक्ट्रिक फील्ड का जो डायरेक्शन है उस डायरेक्शन के अलोंग इलेक्ट्रॉन्स मूव करेंगे, फिर जो होल्स हैं वो ऑपोजिट में मूव करेंगे। तो इस तरीके से बेसिकली इलेक्ट्रॉन्स देखो ऐसे ड्रिफ्ट करने लग जाएँगे। यहाँ पे इन चार्जेस की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड सेटअप हो गया, तो इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो इस डायरेक्शन में ड्रिफ्ट करने लग जाएँगे, होल्स जो हैं इसके ऑपोजिट डायरेक्शन में ड्रिफ्ट करने लग जाएँगे। देख रहे हो आप, करेक्ट? तो अब देखो कुल मिला के क्या हुआ, जो ड्रिफ्ट का जो डायरेक्शन है वो ऑपोजिट है डिफ्यूजन के डायरेक्शन से। डिफ्यूजन में क्या हो रहा था, जो मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स थे वो मूव कर रहे थे, मतलब पी साइड से एन साइड की तरफ मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स मूव कर रहे थे, मतलब पी साइड का majority charge carrier was holes, तो होल्स मूव कर रहे थे पी साइड से एन साइड की तरफ। लेकिन ड्रिफ्ट के समय पे क्या हो रहा है, पी साइड में जो माइनॉरिटी में है, पी साइड में माइनॉरिटी में कौन है, इलेक्ट्रॉन्स, वो इलेक्ट्रॉन्स जो है वो मूव कर रहे हैं, करेक्ट? क्यों? क्योंकि इन चार्जेस की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड एस्टैब्लिश हो गया है यहाँ पर, राइट? अब यहाँ पे देखो ना, पॉजिटिव चार्ज इस तरफ है, नेगेटिव चार्ज इस तरफ है, तो जो नेगेटिव चार्जेस है वो पॉजिटिव की तरफ ही तो जाएगा। सिमिलरली जो पॉजिटिव है वो तो नेगेटिव की तरफ ही जाएगा, राइट? तो इसे हम कहते हैं ड्रिफ्ट। और इससे इन इलेक्ट्रॉन्स और होल्स के ड्रिफ्ट की वजह से जो करंट एस्टैब्लिश होता है उसे हम कहते हैं ड्रिफ्ट करंट। बात समझ में आई? बात समझ में आई? ठीक है। तो इसका मतलब आप देखो डिप्लीशन रीजन से हमें क्या मिला, drift of minority charge carriers. तो भाई P-n junction के फॉर्मेशन की कहानी कुछ ऐसी है, पी टाइप और एन टाइप को हमने कनेक्ट किया, जैसे ही हमने बैक टू बैक इनको अटैच कर दिया तो क्या हुआ, डिफ्यूजन। ठीक है, डिफ्यूजन की वजह से क्या हुआ, डिप्लीशन रीजन बना, और डिप्लीशन रीजन के बनने से क्या हुआ, ड्रिफ्ट हुआ। मतलब diffusion of majority charge carriers की वजह से डिप्लीशन रीजन बना, डिप्लीशन रीजन की बनने से drift of minority charge carriers हुआ। ठीक है, ये लिंक है डिफ्यूजन और ड्रिफ्ट का। ठीक है, तो इसका मतलब इनिशियली पिक्चर क्या थी, डिफ्यूजन करंट था। डिफ्यूजन करंट जब ज्यादा था उस समय डिफ्यूजन करंट ज्यादा था और ड्रिफ्ट करंट ना के बराबर था, क्योंकि ड्रिफ्ट करंट कहाँ से आ रहा है, जब अच्छा मोटा तगड़ा डिप्लीशन रीजन हो तभी तो इलेक्ट्रिक फील्ड सेटअप होगा, तभी तो ड्रिफ्ट होगा, राइट। तो इनिशियली हमने क्या देखा, जैसे ही हमने पी और एन को अटैच किया था उस समय तो डिफ्यूजन खूब तेजी से हो रहा था, मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स फ्लो कर रहे थे, तो उस समय डिप्लीशन रीजन बन ही रहा था, राइट। तो इसीलिए उस दौरान डिफ्यूजन बहुत ज्यादा था बट ड्रिफ्ट करंट बहुत कम था। लेकिन बाद में जाके क्या हुआ, लेटर क्या हुआ, डिफ्यूजन करंट धीरे धीरे करते करते क्या हुआ, डिफ्यूजन करंट जैसे जैसे बढ़ता गया वैसे वैसे हमारा डिप्लीशन रीजन बढ़ता गया, वैसे वैसे हमारा ड्रिफ्ट करंट बढ़ता गया। तो एक ऐसा सिचुएशन आ गया जब diffusion current became equal to drift current, ठीक है। और इस सिचुएशन को हम कहते हैं the PN junction is under equilibrium.
देखो कहानी की तरह समझो बच्चों, वरना ये सारी चीजें रट के अगर आप सोचोगे आप मैनेज कर लोगे, ऐसा तो कभी नहीं होगा, ठीक है ना। तो बात समझ में आई, P type N type connect किया, बार बार रिपीट कर रही हूँ because this is very important. P type N type को जोड़ा तो क्या हुआ, डिफ्यूजन होने लगा मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स का। डिफ्यूजन होने की वजह से डिप्लीशन रीजन बना। जितना ज्यादा डिफ्यूजन, मतलब डिफ्यूजन बढ़ते गया बढ़ते गया तो डिप्लीशन रीजन का थिकनेस बढ़ते गया बढ़ते गया, डिप्लीशन रीजन की वजह से ड्रिफ्ट करंट पिक्चर में आ गया, ठीक है। अब जितना ज्यादा डिप्लीशन रीजन उतना ज्यादा ड्रिफ्ट करंट, अब ड्रिफ्ट करंट बढ़ता गया बढ़ता गया, एक टाइम आ गया जब डिफ्यूजन करंट और ड्रिफ्ट करंट बराबर हो गया, और उसी टाइम पे हम कहते हैं हमारा P N junction is at equilibrium. तो भाई इक्विलिब्रियम में हमारी कहानी कहाँ जा पहुँची? जैसा कि मैंने बताया कि जब इक्विलिब्रियम आ जाएगा तो इक्विलिब्रियम में क्या होगा, जो डिफ्यूजन करंट है, डिफ्यूजन करंट किसके बराबर हो जाएगा, डिफ्यूजन करंट बराबर हो जाएगा ड्रिफ्ट करंट के। और हमने अभी अभी क्या देखा बच्चों, हमने ये देखा कि ड्रिफ्ट करंट और डिफ्यूजन करंट का जो डायरेक्शन है वो भी ऑपोजिट है। तो अगर दोनों बराबर मैग्नीट्यूड के करंट ऑपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, इसका मतलब इक्विलिब्रियम पर जो नेट करंट होगा that will be equal to zero, है कि नहीं। नेट करंट क्या होगा, diffusion current plus drift current. अब हम कह रहे हैं कि भाई दोनों ऑपोजिट डायरेक्शन में है और दोनों बराबर है, तो नेट नेट करंट कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा एब्सोल्युटली, है ना। क्योंकि देखो जो नेट डिफ्यूजन करंट है वो भी इलेक्ट्रॉन इधर से जा रहा है, ड्रिफ्ट करंट ऑपोजिट में जा रहा है, तो कुल मिला के जीरो, ठीक है। लेकिन नेट करंट तो जीरो हो गया, but still there is a potential difference between the N side and the P side, ठीक है। अब एन साइड में से क्या हुआ है, इलेक्ट्रॉन्स मूव कर गए हैं, इलेक्ट्रॉन्स डिफ्यूज कर गए, तो एन साइड में जो है क्या हो गया है, पॉजिटिव हो गया है। पी साइड में से होल्स मूव कर गए हैं, तो पी साइड में क्या रह गया है, नेगेटिव रह गया है। इसका मतलब हम कह सकते हैं कि N side is positive with respect to P side. तो ये जो पोटेंशियल डिफरेंस है, इस पोटेंशियल डिफरेंस को हम कहते हैं बैरियर पोटेंशियल या फिर barrier height, and this is again a super duper important concept. इसे हम क्या कहते हैं, बैरियर पोटेंशियल, ठीक है। Potential difference between N region and P region which restricts flow of majority charge carriers across the junction, ठीक है। अब क्या हो रहा है, इसी पोटेंशियल डिफरेंस की वजह से अब फर्दर और मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स का फ्लो नहीं हो रहा है, क्योंकि मैंने क्या बोला, डिफ्यूजन करंट पहले बनना शुरू हुआ, बनते गया बनते गया बनते गया, डिप्लीशन रीजन बढ़ते गया बढ़ते गया, ड्रिफ्ट करंट बढ़ते गया बढ़ते गया, बट एक पॉइंट आया इक्विलिब्रियम का जब ड्रिफ्ट करंट और डिफ्यूजन करंट बराबर हो गया। तो ये पॉइंट आ क्यों पाया, क्योंकि डिफ्यूजन करंट को एक पॉइंट पर जाके हमने रेस्ट्रिक्ट कर दिया, उसके बाद हमने और मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स को फ्लो करना अलाउ नहीं किया। किसने रेस्ट्रिक्ट किया? इस पोटेंशियल डिफरेंस ने, जिसे हम कहते हैं बैरियर हाइट या फिर बैरियर पोटेंशियल। ठीक है, तो आगे चलकर आप देखोगे कि इस बैरियर पोटेंशियल का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। ठीक है, तो अब P N junction पूरा क्रिस्टल क्लियर हुआ या नहीं? अगर नहीं हुआ है तो फटाफट कुछ थोड़ी देर, कुछ ही मिनट इसको पीछे कर दो और फिर से देखो, क्योंकि P N junction समझना बहुत जरूरी है, वरना आगे का कुछ भी अच्छे से समझ में नहीं आएगा।
तो चलो बच्चों, अब हम डिस्कस करने वाले हैं Semiconductor Diode। Diode क्या होता है? डाई बोले तो टू, यानी कि ये एक ऐसा डिवाइस होता है जिसमें दो टर्मिनल होते हैं, दो एंड्स होते हैं इसके। लेकिन इस डिवाइस की खास बात ये होती है कि ये करंट को एक ही डायरेक्शन में फ्लो करने देता है, यानी कि इसमें होता है यूनिडायरेक्शनल फ्लो ऑफ करंट। अगर इस डिवाइस के कंस्ट्रक्शन की बात करें तो इसमें होता क्या है, इसमें बेसिकली होता कुछ भी नहीं है, सिर्फ एक P N junction होता है जिसके दोनों जो टर्मिनल वाले एंड्स हैं ना वो मेटल से बने होते हैं, so that voltage can be applied on the terminals. इसके अलावा इसे हम सिंबलिकली रिप्रेजेंट करते हैं using this symbol which looks like an arrow and this arrow shows the direction of conventional current. जब हम एक डायोड में एक्सटर्नल वोल्टेज अप्लाई करते हैं तो उसे कहा जाता है Biasing of the diode. ठीक है, अब किसी भी डायोड में वोल्टेज अप्लाई करके हम करना क्या चाहते हैं, हम करंट के फ्लो को कंट्रोल करना चाहते हैं। करंट के फ्लो को हम बढ़ा घटा सकते हैं, कैसे? By altering the barrier potential. Barrier potential हमने अच्छे से समझा था while we were discussing the P N junction, right. तो अब ये बायसिंग दो तरह की होती है, एक होता है Forward Biasing, दूसरा होता है Reverse Biasing. Forward Biasing बोले तो जब हम लोग डायोड का जो पॉजिटिव है उसको बैटरी के भी पॉजिटिव टर्मिनल से जोड़ देते हैं तो वो होता है Forward Biasing. Reverse Biasing exactly opposite, जब हम डायोड के पॉजिटिव को बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से जोड़ देते हैं तब वो हो जाता है Reverse Biasing. तो चलो अब थोड़ा डिटेल में देखते हैं कि Forward Biasing के दौरान क्या होता है और Reverse Biasing के दौरान क्या होता है।
तो Forward Biasing में होता क्या है, अभी हमने देखा कि Forward Biasing का मतलब भी होता है कि जो पॉजिटिव टर्मिनल है वो पी साइड से कनेक्ट हो जाएगा, जो negative terminal of the battery है वो एन साइड से कनेक्ट हो जाएगा। That is Forward Biasing. अब Forward Biasing करने पे क्या होता है, होता कुछ यूँ है। अब देखो ये पॉजिटिव साइड से कनेक्टेड है, अब इस पी साइड में जो होल्स है ना, ये होल्स क्या एक्सपीरियंस करते हैं, होल्स भी चूँकि पॉजिटिवली चार्ज है, इधर भी पॉजिटिव चार्ज है, तो ये होल्स रिपल्शन एक्सपीरियंस करते हैं। तो ये होल इस तरफ भागते हैं क्योंकि ये पॉजिटिव की तरफ तो जाएँगे नहीं, राइट। तो रिपल्शन एक्सपीरियंस करके ये होल्स जो हैं वो इस तरफ भागते हैं। जब वो इस तरफ भागते हैं तो देखो यहाँ पर, अगर यहाँ पे आप डिप्लीशन रीजन को देखो तो डिप्लीशन रीजन के इस तरफ नेगेटिव चार्जेस हैं, तो ये होल्स आके इन नेगेटिव चार्जेस के साथ रिकम्बाइन कर जाते हैं। ठीक है, रिकम्बाइन कर गए मतलब यहाँ से नेगेटिव चार्ज को गायब कर दिया होल्स ने।
बात समझ रहे हो? ठीक है, तो इसका मतलब है क्या हुआ, जैसे ही हमने Forward Biasing करी, Forward Biasing करने की वजह से जो हमारा डिप्लीशन रीजन का विड्थ था, राइट, डिप्लीशन रीजन का जो विड्थ था वो क्या हो गया, वो रिड्यूस हो गया, वो डिक्रीज हो गया। ठीक है, अच्छा और क्या हुआ, और हमारा जो बैरियर पोटेंशियल था, जो बैरियर हाइट था, let us assume पहले हमारा बैरियर पोटेंशियल था we not, let us से ये हमारा बैरियर पोटेंशियल we not था, लेकिन we not कब था, जब हमने कोई एक्सटर्नल वोल्टेज अप्लाई नहीं किया था। बट अब जब हमने एक external voltage let's say V apply किया तो क्या हुआ, हमारी बैरियर हाइट रिड्यूस हो गई। बैरियर हाइट कितनी हो गई, we not minus we, मतलब जितनी पहले बैरियर हाइट थी उससे थोड़ी सी कम हो गई। ठीक है, बात समझ में आई। अब जैसे ही बैरियर हाइट कम हो गई तो क्या होगा, बैरियर हाइट का काम ही क्या था, बैरियर हाइट जो है एक बैरियर बना देता था कि भाई अब जो है मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स फ्लो नहीं कर पाएँगे। अब वही वाली जो वॉल है ना, जो बैरियर है वो थोड़ी कम हो गई है, इसका मतलब अब वापस से मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स फ्लो करेंगे। चूँकि बैरियर हाइट कम हो गई है, इसका मतलब जो मेजॉरिटी कैरियर्स हैं इनका फ्लो चालू हो जाएगा। इनका फ्लो चालू हो जाएगा मतलब क्या होगा, करंट बढ़ेगा। ठीक है, तो इसीलिए आप देखोगे Forward Biasing जब भी होती है तो क्या होता है, वहाँ पे करंट बढ़ता है। तो अब देखते हैं अंडर Forward Biasing क्या होता है, majority carriers flow across the junction, majority carriers का फ्लो करना वापस से चालू हो जाता है। दूसरा क्या होता है, माइनॉरिटी कैरियर इंजेक्शन अकर्स। अब देखो थोड़ा भारी भरकम नाम है but it is pretty simple. Basically इसी को कहने का एक दूसरा तरीका है। हमने बोला मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स मूव करने चालू हो जाते हैं, इसका मतलब है हम क्या कह रहे हैं कि पी साइड में मेजॉरिटी कैरियर्स कौन है, होल्स, तो होल्स मूव करने लग जाएँगे पी साइड से एन साइड की तरफ। ठीक है, इसका मतलब अगर एन साइड के पर्सपेक्टिव से देखो तो एन साइड का माइनॉरिटी कौन है, होल्स, तो होल्स को हम कहाँ इंजेक्ट करा रहे हैं, एन साइड में, राइट। देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, पी साइड में यहाँ पे होल्स थे, पी साइड के ये मेजॉरिटी कैरियर्स थे, ठीक है। Forward Biasing में ये मेजॉरिटी कैरियर्स फ्लो करने लग गए from P side to N side. तो इसी को कहने का दूसरा तरीका है कि एन साइड में जो माइनॉरिटी कैरियर्स हैं यानी कि होल्स, वो हम इंजेक्ट करा रहे हैं, घुसा रहे हैं, इसीलिए इसको क्या कहा जाता है, माइनॉरिटी कैरियर इंजेक्शन अकर्स। जहाँ मेजॉरिटी कैरियर का फ्लो होगा वहीं माइनॉरिटी कैरियर का इंजेक्शन भी होगा। ठीक है, एक ही बात को दो तरीके से कहा जा रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे इस केस में जो टोटल करंट होगा वो क्या होगा, टोटल करंट होगा hole diffusion current plus electron diffusion current. मतलब यहाँ पर जो करंट इन्वॉल्व है that is diffusion current. क्यों? क्योंकि यहाँ पे करंट फ्लो किस वजह से हो रहा है? बैरियर हाइट के कम होने की वजह से। बैरियर हाइट कम होने से कौन मूव कर रहा है? मेजॉरिटी कैरियर्स मूव कर रहे हैं। मेजॉरिटी कैरियर्स के डिफ्यूजन से कौन सा करंट बनता है? Obviously diffusion current. तो टोटल करंट क्या हो जाएगा? होल का भी डिफ्यूजन हो रहा है पी टू एन, इलेक्ट्रॉन का भी डिफ्यूजन हो रहा है फ्रॉम एन टू पी। तो मतलब hole diffusion current plus electron diffusion current, ऐसे बनेगा यहाँ पर Forward Biasing के दौरान हमारा टोटल करंट। ठीक है, तो the gist of the story is, जब भी हम Forward Biasing करेंगे किसी भी P-n junction को तो वहां पर जो टोटल करंट है वो बढ़ जाएगा। तो चलो आप ठीक उसी तरीके से देखते हैं Reverse Biasing में क्या होता है। ठीक है, तो जैसे ही हम Reverse Biasing करते हैं, मतलब हम क्या करते हैं, हम बेसिकली जो पी साइड है उसको कनेक्ट कर देते हैं नेगेटिव टर्मिनल से और जो एन साइड है उसको कनेक्ट कर देते हैं पॉजिटिव टर्मिनल से। तो यहाँ पे एग्जैक्टली ऑपोजिट कहानी हो रही होती है, राइट। यहाँ पे क्या होगा, जो पी के जो होल्स हैं वो इसके तरफ अट्रैक्ट होंगे, तो होल्स यहाँ पे नहीं जाएंगे, ऑल the more यहाँ से भागेंगे। तो इसका मतलब है ये जो डिप्लीशन रीजन का विड्थ है ये बढ़ता जाएगा। ठीक है, तो इसका मतलब जब हम Reverse Biasing करते हैं तो क्या होता है, हमारा डिप्लीशन रीजन का जो विड्थ है वो बढ़ता है, width of depletion region increases. और क्या होता है, अगर हम बात करें बैरियर हाइट की, तो बैरियर हाइट पहले अगर we not था तो अब Reverse Biasing करने की वजह से ये क्या हो जाता है, ये और बढ़ जाता है बैरियर हाइट। बैरियर हाइट अगर और बढ़ गया तो क्या हो गया, ये और ज्यादा रेस्ट्रिक्शन डाल देता है मेजॉरिटी चार्ज कैरियर के फ्लो पे, यानी कि मेजॉरिटी चार्ज कैरियर फ्लो नहीं करते हैं। ठीक है, तो इस केस में क्या हो जाएगा, मेजॉरिटी कैरियर्स जो है ये फ्लो नहीं करते हैं, मेजॉरिटी कैरियर्स का फ्लो नहीं होता है। तो क्या इसका मतलब है कि यहाँ पे कोई करंट ही नहीं होता है Reverse Biasing में? Not really, यहाँ पे भी कुछ करंट होता है और वो करंट किसकी वजह से होता है, width of the depletion region बढ़ने की वजह से। याद है हमने डिस्कस किया था जब डिप्लीशन रीजन का विड्थ बढ़ जाता है, देखो इस रीजन का विड्थ बढ़ जाता है तो क्या होता है, इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड सेटअप हो जाता है जिसकी वजह से ड्रिफ्ट आ जाता है पिक्चर में। एग्जैक्टली, तो इसकी वजह से कौन सा करंट पिक्चर में आ जाएगा, इसमें आ जाएगा ड्रिफ्ट करंट। ड्रिफ्ट करंट किससे होता है, जो माइनॉरिटी कैरियर्स है उनके मूवमेंट से ड्रिफ्ट करंट होता है। तो यानी कि ड्रिफ्ट करंट का एनीवेज जो मैग्नीट्यूड होता है ना वो डिफ्यूजन करंट के मुकाबले काफी कम होता है, क्योंकि ड्रिफ्ट करंट में सिर्फ माइनॉरिटी कैरियर्स मूव कर रहे हैं ना, तो थोड़े बहुत ही कैरियर्स मूव कर रहे हैं। बट इस केस में Reverse Biasing में ड्रिफ्ट करंट होता है, डिफ्यूजन करंट नहीं होता है। तो चलो देख लेते हैं, under reverse biasing no majority carriers flow across the junction. Flow करेंगे कैसे, बैरियर हाइट ही बढ़ जाता है, है ना।
और क्या होता है, minority carrier drift occurs across the junction. इसमें ड्रिफ्ट अकर करता है। ड्रिफ्ट क्यों अकर करता है? क्योंकि डिप्लीशन रीजन का विड्थ बढ़ जाता है तो इलेक्ट्रिक फील्ड स्ट्रेंथ बढ़ जाती है, ठीक है। तो रिवर्स बायसिंग में हम कह सकते हैं कि जो हमारा टोटल करंट होता है वो किसकी वजह से होता है? Total electron drift current plus total hole का ड्रिफ्ट करंट, है ना। Hole drift current plus electron drift current से हमारा टोटल करंट होता है। तो कुल मिला के कहानी कुछ यूं हुई कि Forward Biasing के दौरान डिफ्यूजन करंट होता है टोटल, जो कि काफी ज्यादा करंट होता है। नेगेटिव या फिर रिवर्स बायसिंग के दौरान ड्रिफ्ट करंट पिक्चर में होता है और जो कि छोटी वैल्यू होती है, क्योंकि drift current basically minority carriers के फ्लो की वजह से एग्जिस्ट करता है। तो चलो भाई अब एक P-n junction diode का V-I characteristics देखते हैं, मतलब कि वोल्टेज और करंट का ग्राफ देखते हैं कि कैसे ये चेंज होते हैं, ठीक है। Forward Biasing रिवर्स बायसिंग समझने के बाद हमें इतना तो समझ में आ गया है कि ये ग्राफ <laughs> कहाँ से आया, इसे समझने में आसानी होगी, ठीक है। तो अगर हम Forward Biasing की बात करें, मतलब पॉजिटिव वोल्टेज की बात करें, तो हम देख रहे हैं कि जो हमारा करंट है एक पॉइंट तक बढ़ा नहीं, उसके बाद एकदम तेजी से बढ़ रहा है, ठीक है। तो ये वाली जो वैल्यू है वोल्टेज की, जहां से ये बढ़ना शुरू होता है, उसे हम कहते हैं थ्रेशोल्ड वोल्टेज। और इस थ्रेशोल्ड वोल्टेज को कट इन वोल्टेज भी कहा जाता है। और इस कट इन वोल्टेज के बाद हम क्या देखते हैं, हमारा जो फॉरवर्ड करंट है वो वोल्टेज के इंक्रीज के साथ बहुत ही तेजी से बढ़ता है, ठीक है, क्लियर है। अब उसी तरह से अगर हम रिवर्स करंट की बात करें तो हम देखते हैं जो रिवर्स सैचुरेशन करंट है, यहां तक देखो करंट इतना ज्यादा बढ़ नहीं रहा है, तो ये वाली जो करंट की वैल्यू है ना, लगभग इस वैल्यू को हम कहते हैं रिवर्स सैचुरेशन करंट। और हम देखते हैं कि रिवर्स सैचुरेशन करंट की जो वैल्यू है ना, ये काफी स्मॉल है। स्मॉल क्यों है? क्योंकि हमने खुद देखा था कि जब हम नेगेटिव बायसिंग, जब हम रिवर्स बायसिंग करते हैं तो उस समय जो करंट फ्लो होता है that is because of the drift, right. तो मैंने बताया था आपको कि वो जो ड्रिफ्ट करंट होती है उसकी वैल्यू काफी कम होती है, and that is the reason ये क्या है, इसकी वैल्यू रिवर्स सैचुरेशन करंट की वैल्यू काफी कम है। लेकिन जब ये एक पर्टिकुलर वोल्टेज की वैल्यू रीच कर जाता है, जिसे हम कहते हैं break down voltage, break down voltage के बाद हम देखते हैं कि ये बहुत ही स्टीपली इंक्रीज करता है। विथ ब्रेकडाउन वोल्टेज के बाद हम सडनली देखते हैं कि इसकी वैल्यू जो है बहुत स्टीपली इंक्रीज करने लग जाती है। तो इस वोल्टेज को हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं ब्रेकडाउन वोल्टेज।
तो बच्चों डायोड के बारे में जितनी भी बातें हमने डिस्कस की उससे हमने क्या-क्या कंक्लूड किया, क्या-क्या जाना हमने डायोड के बारे में। डायोड अंडर Forward Biasing क्या करता है, allows unidirectional flow of current.
अगर बात करें रिवर्स सैचुरेशन करंट की तो उसकी वैल्यू काफ़ी कम होती है। अगर बात करें रेजिस्टेंस की, फॉरवर्ड बायस रेजिस्टेंस की वैल्यू रिवर्स बायस रेजिस्टेंस से काफ़ी कम होती है। इनफैक्ट उसी वजह से तो फॉरवर्ड बायसिंग में करंट फ्लो ज़्यादा होता है, रेजिस्टेंस कम मतलब करंट ज़्यादा। इनफैक्ट किसी भी डायोड का डायनामिक रेजिस्टेंस आर हम कैलकुलेट कर सकते हैं कैसे, delta V by delta I से। डायोड है बड़े काम की चीज़, एग्जैक्टली। डायोड को हम कई जगह यूज़ करते हैं, जैसे डायोड को हम एक रेक्टिफायर की तरह यूज़ करते हैं, डायोड को हम यूज़ करते हैं लाइट एमिटिंग डायोड में, इसके अलावा सोलर सेल में, इसके अलावा फोटो डायोड में। तो चलो एक एक करके इन सारे एप्लीकेशंस को समझते हैं।
तो चलो बच्चों अब हम ये देखते हैं कि डायोड एक रेक्टिफायर की तरह काम कैसे करता है, ठीक है। उससे पहले ये जानना जरूरी है कि भाई रेक्टिफायर होता क्या है, क्या रेक्टिफाई करता है ये। तो बेसिकली एक रेक्टिफायर जो है ये ऑल्टरनेटिंग इनपुट को डीसी में कन्वर्ट करता है, राइट। मतलब ऑल्टरनेटिंग करंट को एसी को कन्वर्ट करता है किसमें, डीसी में। एसी क्या होता है, which is two directional. AC जब भी हम ऑल्टरनेटिंग वोल्टेजेस की बात करते हैं तो कुछ यूं दिखता है। डीसी जिसमें ये सिंगल डायरेक्शनल होता है, एक ही डायरेक्शन की बात होती है डीसी में, है ना। तो अब हम यहाँ पे हमारा एजेंडा ये नहीं है कि एग्जैक्टली रेक्टिफायर की डिटेल फंक्शनिंग, यहाँ पे हम देखेंगे रेक्टिफायर के अंदर एक डायोड किस तरह से रेक्टिफायर का काम करता है, वही हमारा मेन रोल है, ठीक है। तो यहाँ पर ये सबसे पहले डिस्कस करेंगे एक हाफ वेव रेक्टिफायर, ठीक है। तो हाफ वेव रेक्टिफायर में चाहे हाफ वेव हो चाहे फुल वेव हो, जो हमारा इनपुट है वो कैसे जाएगा, वो एसी इनपुट रहेगा जो बाई डायरेक्शनल हो इस तरीके से, ठीक है। और ये रेक्टिफायर का सेटअप होता है जिसमें प्राइमरी कॉइल सेकेंडरी कॉइल होता है और यहाँ पे रहता है एक डायोड। तो हाफ वेव रेक्टिफायर में एक ही डायोड होता है, ठीक है। अब आप देखो होता क्या है, जब हमारा इनपुट, अब हमें देखना ये है कि इस इनपुट के लिए हमें कॉरस्पॉन्डिंग क्या आउटपुट मिलता है इस रेक्टिफायर से, ठीक है। तो सबसे पहले हमारा इनपुट का ये पॉजिटिव साइकिल जाएगा। तो जब इनपुट का पॉजिटिव साइकिल जाता है तो हम देखते हैं कि ये जो पॉइंट ए है, this point A is at positive potential. Positive cycle के दौरान पॉइंट ए जो है वो पॉजिटिव पोटेंशियल में होता है, जिसकी वजह से हमारा ये जो डायोड है ये फॉरवर्ड बायस्ड होता है। क्यों? क्योंकि डायोड का तो ये पॉजिटिव और नेगेटिव है, तो पॉजिटिव पोटेंशियल या पॉजिटिव टर्मिनल पॉजिटिव से कनेक्टेड है, तो this is forward biased. जब ये फॉरवर्ड बायस्ड डायोड होता है तो ये करंट कंडक्ट करता है, तो इस वजह से हमें आउटपुट कैसा मिलता है, ऐसा, ठीक है। उसके बाद देखते हैं कि जब हमारा इनपुट नेगेटिव साइकिल होता है तब क्या होता है, तब हमारा ये जो पॉइंट ए है, तब हमारा पॉइंट ए नेगेटिव पोटेंशियल पे होता है, ठीक है। तो अब देखो डायोड का जो पॉजिटिव है वो नेगेटिव से कनेक्टेड है, यानी कि मेरा डायोड कैसा हो जाता है, इस सिचुएशन में मेरा डायोड रिवर्स बायस्ड हो जाता है, तो यानी कि ये कंडक्ट, करंट कंडक्ट नहीं करता है। नहीं करता है मतलब रिवर्स बायसिंग में क्या होता है, जो रिवर्स सैचुरेशन करंट होता है उसकी तो वैल्यू बहुत ही कम होती है, ऑलमोस्ट ना के बराबर होती है। तो इसीलिए हम कहेंगे हमारा आउटपुट नेगेटिव साइकिल के कॉरेस्पॉन्डिंग जीरो के बराबर मिलेगी। उसके बाद फिर पॉजिटिव साइकिल आ जाएगा तो डायोड फिर से फॉरवर्ड बायस्ड हो जाएगा, तो हमें फिर से पॉजिटिव साइकिल मिलेगा। उसके बाद फिर रिवर्स साइकिल आ जाएगा तो क्या होगा, फिर से वो रिवर्स बायस्ड हो जाएगा, तो फिर से ऐसा हो जाएगा, राइट। तो इस तरीके का पैटर्न हमें आउटपुट में मिलेगा। और देखो यहाँ पे बाई डायरेक्शनल वाली प्रॉपर्टी हो गई खत्म, तो यानी कि एसी से हमने कन्वर्ट कर लिया डीसी में। This is how a rectifier works. तो चलो बच्चों रेक्टिफायर का एक दूसरा वर्जन देखते हैं जिसे हम कहते हैं full wave rectifier. Full wave rectifier के अरेंजमेंट में एक छोटा सा चेंज किया गया है। पहले हाफ वेव रेक्टिफायर में सिर्फ एक डायोड था, अब हमारे पास दो डायोड्स हैं, डी वन और डी टू, और इनको अरेंज किया गया है with respect to the centre tap. इसका मतलब है यहाँ तो वही सेम कॉइल का अरेंजमेंट है, लेकिन जो ए और बी की जो हम पोटेंशियल मेजर करते हैं, अब हम वो पोटेंशियल मेजर करेंगे with respect to the centre tap. ठीक है, अगर हम कहते हैं ए पॉजिटिव है, मतलब A is positive with respect to the centre tap, ठीक है ना, वैसा हो जाएगा। तो चलो अब देखो सिचुएशन कैसा होगा। तो इसका मतलब अब let us suppose हमारा एक इनपुट है, तो let's say this is our input, ठीक है। तो चलो अब हम देखेंगे कि यहाँ पे आउटपुट कैसा होगा, ठीक है। अभी मान लो कि जब हमारा पॉजिटिव साइकिल जाएगा, ठीक है, तो अब यहाँ पे क्या होगा, लेट से पॉजिटिव साइकिल है, तो अब ए मान लो हमारा पॉजिटिव है, पोटेंशियल पॉजिटिव पोटेंशियल पे है, इसका मतलब ये वाला जो डी वन है दैट इज फॉरवर्ड बायस्ड, यानी कि डी वन मेरा करंट को कंडक्ट करेगा, ठीक है। बट इस सेम पॉइंट पर बी, जो पॉइंट बी जो है ये मेरा पॉजिटिव पोटेंशियल में तो नहीं रह सकता है, करेक्ट, क्योंकि ये सेंटर टैपिंग है, तो मतलब एक ही रहेगा पॉजिटिव पोटेंशियल में। तो फिलहाल ए पॉजिटिव पोटेंशियल में है, तो पहला वाला डायोड फॉरवर्ड बायस्ड है, तो ये करंट कंडक्ट करेगा, तो हमें आउटपुट में मिल जाएगा यू। बट ये जो पॉजिटिव आउटपुट हमें मिला ये किसकी वजह से मिला, this is due to diode D one, ठीक है। अब मान लो अगर हम बात करते हैं इनपुट के नेगेटिव साइकिल का, ठीक है, तो अब इनपुट के नेगेटिव साइकिल में क्या होगा, यहाँ पे चूंकि ये सेंटर टैपिंग वाला अरेंजमेंट है, तो अब क्या हो जाएगा, यहाँ पे ये उल्टा हो जाएगा, मतलब अब जो ये बी है this will come at positive potential, correct. तो अब बी आ जाएगा पॉजिटिव पोटेंशियल पे, बट ए क्या आ जाएगा, ए आ जाएगा नेगेटिव पोटेंशियल पे, ठीक है। तो ए मेरा नेगेटिव पोटेंशियल पे आ जाएगा और बी पॉजिटिव पोटेंशियल पे आ जाएगा। चूंकि बी पॉजिटिव पोटेंशियल पे आ जाएगा तो क्या होगा, ये वाला जो मेरा डायोड है ये अब फॉरवर्ड बायस्ड हो जाएगा, तो ये करंट को कंडक्ट कर देगा, तो यानी कि मुझे फाइनल आउटपुट अभी फिर से करंट मिलेगा। बट ये वाला करंट किसकी वजह से मिला हमें, ड्यू टू डायोड D2, ठीक है। उसके बाद फिर इसका पॉजिटिव साइकिल आएगा, जैसे ही पॉजिटिव साइकिल आएगा तो ए पॉजिटिव पोटेंशियल पे आ जाएगा।
मतलब यहाँ पे क्या हो रहा है, ये स्विच हो रहा है, क्योंकि दो हैं, दो डायोड्स हैं, तो एक साइकिल में एक डायोड फॉरवर्ड बायस्ड हो रहा है, अगले साइकिल में दूसरा डायोड फॉरवर्ड बायस्ड हो रहा है, फिर तीसरे साइकिल में पहला डायोड फॉरवर्ड बायस्ड हो रहा है, फिर चौथे साइकिल में दूसरा वाला फॉरवर्ड बायस्ड हो रहा है। मतलब हर साइकिल में दोनों में से एक डायोड फॉरवर्ड बायस्ड हो रहा है और करंट को कंडक्ट कर रहा है। तो इसीलिए जो फाइनल आउटपुट का पैटर्न हमें मिल रहा है वो इस तरीके का मिल रहा है, मतलब फुल वेव मिल रहा है। हाफ वेव में क्या हो रहा था, बीच में हाफ हाफ वेव हमारी जीरो हो रही थी, घट रही थी, यहाँ पे फुल वेव है। तो देखो वेव फॉर्म भी ऐसा है, ए में जब पॉजिटिव है, हो सकता है बी में तब नेगेटिव है, लेकिन कोई बात नहीं, ए में तो पॉजिटिव है, वो करंट कंडक्ट करा दे रहा है, तो हमें करंट मिल जा रहा है। सेकेंड वाले में देखो बी में पॉजिटिव है, ए में नहीं है, कोई बात नहीं, डी टू जो है वो कंडक्ट करा देगा, तो हमें यहाँ पे मिल जा रहा है। तो इस तरीके से काम करता है हमारा फुल वेव रेक्टिफायर।
तो अब डिस्कस करने वाले हैं हम फोटो डायोड। फोटो बोले तो लाइट, ये एक ऐसा डायोड है जो डिटेक्ट करता है लाइट को, जो डिटेक्ट करता है ऑप्टिकल सिग्नल को। तो ये एक special purpose PN junction diode है। इस डायोड की खास बात ये होती है कि इसके ऊपर एक ट्रांसपेरेंट कवर होता है जो अलाउ करता है कि लाइट जो है इस डायोड पे फॉल करे, ठीक है। अब जब लाइट इस पे फॉल करता है, लाइट में क्या होता है, फोटॉन्स। अगर इन फोटॉन्स की एनर्जी, जो एच न्यू फोटोन की एनर्जी है, वो एनर्जी अगर एनर्जी गैप से ज़्यादा होती है तो क्या होता है, इलेक्ट्रॉन होल पेयर जनरेट होते हैं। इस डायोड का कंस्ट्रक्शन इस तरीके से होता है कि ये इलेक्ट्रॉन होल पेयर जनरेट होते हैं नियर द डिप्लीशन रीजन. अब हमें ये पता है कि जंक्शन के पास क्या होता है, जंक्शन के पास इलेक्ट्रिक फील्ड होता है। इसकी वजह से ये जो इलेक्ट्रॉन और होल्स जनरेट हुए हैं ये रिकम्बाइन होने की बजाय एक दूसरे से सेपरेट होते हैं, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड के होने की वजह से हम देखते हैं कि इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो सारे के सारे एन साइड की तरफ चले जाते हैं, होल्स जो हैं ये सारे के सारे पी साइड की तरफ जमा हो जाते हैं, राइट। क्योंकि ये पूरा जो होता है जंक्शन डायोड जो है ये पूरा रिवर्स बायस में ऑपरेट करता है। तो एज अ रिजल्ट क्या होता है कि सारे इलेक्ट्रॉन्स एक तरफ, सारे होल्स एक तरफ, तो क्या जनरेट हो गया, ईएमएफ जनरेट हो गया। जैसे ही सर्किट में लोड लगाओगे तो करंट फ्लो करने लगेगा। तो इसी करंट को कहा जाता है फोटो करंट। और फोटो करंट का मैग्नीट्यूड कितना है ये डिपेंड करता है कि कितने इंटेंसिटी की लाइट इस डायोड में फॉल की थी।
तो चलो फिर देखें फोटो डायोड का V I characteristics. V I characteristics बोले तो वही वोल्टेज और करंट का ग्राफ और क्या है ना। तो यहाँ पर देखो पूरा का पूरा ग्राफ यार रिवर्स बायस पे ही है, तो होगा ही ना, क्योंकि फोटो डायोड जो है ये कहाँ फंक्शन करता है, ये रिवर्स बायस पे ही तो वर्क करता है, है ना। तो इस प्लॉट को देख के हमें कौन-कौन सी चीजें पता चल रही है। एक तो साफ-साफ पता चल रहा है कि photo current increases with increase in intensity, क्योंकि क्या होता है फोटो डायोड में, जितनी लाइट की इंटेंसिटी उस पे फॉल करती है डायोड में, उतना ही ज्यादा हमें फोटो करंट मिलता है, जो कि यहाँ पे दिख रहा है। देखो यहाँ पे फोटो करंट इतना है, ठीक है। यहाँ पे फोटो करंट इतना है, यहाँ पे फोटो करंट इतना है और यहाँ पे फोटो करंट इतना है। तो आप देख रहे हो कि करंट की जो वैल्यू है ये बढ़ रही है, किसके साथ बढ़ रही है? ये सारे जो प्लॉट्स मिले हैं ये अलग-अलग इंटेंसिटीज ऑफ लाइट के लिए मिला है, जिसमें सबसे ज्यादा इंटेंसिटी इस वाली जगह पे है, आई फोर पे है, इसीलिए करंट भी हमें सबसे ज्यादा उसी में मिल रहा है। तो करंट डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किससे? इंटेंसिटी से, फोटो डायोड के केस में, ठीक है। इसके अलावा हमें क्या पता चल रहा है कि photo current increases with increase in reverse bias voltage and then attains a saturation value. वो भी साफ-साफ दिख रहा है। अगर आप यहाँ पे फोकस करो, देखो जैसे जैसे रिवर्स वोल्टेज बढ़ रही थी वैसे वैसे हमारा करंट भी, फोटो करंट भी बढ़ रहा था इस पॉइंट तक, है ना। वोल्टेज भी बढ़ रहा था, करंट भी बढ़ रहा था। उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद यार इसकी जो वैल्यू है ना ये ऑलमोस्ट कांस्टेंट रह गई। तो ये जो कांस्टेंट वैल्यू रह गई उसी को हम क्या कहते हैं, उसको हम सैचुरेशन करंट। तो ये जो कांस्टेंट वैल्यू करंट की हो गई इसको हम क्या कहते हैं, सैचुरेशन करंट कहते हैं।
तो डायोड का अगला एप्लीकेशन है एलईडी, यानी कि लाइट एमिटिंग डायोड। एलईडी एक ऐसा वर्ड है जो आमतौर पर भी हम घर पे भी यूज करते रहते हैं इस वर्ड को, राइट। एलईडी बल्ब्स सुना ही होगा, है ना। तो एलईडी लाइट एमिटिंग डायोड मतलब ये एक ऐसा डायोड है जो लाइट एमिट करता है, जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को लाइट एनर्जी में कन्वर्ट करता है। इनफैक्ट इस तरह के डायोड्स जो हैं ये एक ट्रांसपेरेंट you know capsule type के कवर में इनक्लोज्ड होते हैं ताकि जो लाइट ये एमिट करे वो लाइट हमें बाहर दिखे, right. And that is exactly what you would have seen in an LED. तो एलईडी भी P N junction diode होते हैं। कैसे वाले? हेवीली डोप्ड, यानी कि एकदम हेवी क्वांटिटी में इसमें इंप्योरिटीज डाल दी जाती हैं और ये ऑपरेट करते हैं अंडर फॉरवर्ड बायस।
तो चलो देखेंगे V I characteristics of light emitting diode. उससे पहले ये जान लेते हैं कि जो लाइट एमिटिंग डायोड होते हैं ये कहाँ कम फंक्शन करते हैं, ये फॉरवर्ड बायस में फंक्शन करते हैं। फॉरवर्ड बायस में फंक्शन करते हैं, इसका मतलब मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स का फ्लो होता है, यानी कि किसका फ्लो होता है, एन साइड से पी साइड में कौन फ्लो करेगा, इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करेंगे, और पी साइड से एन साइड में कौन फ्लो करेंगे, होल्स फ्लो करेंगे, ठीक है। इस तरीके का मूवमेंट होगा। अब इसकी वजह से क्या होगा, रेस्पेक्टिव दोनों साइड्स में जो माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स हैं वो जमा होते जाएंगे, ठीक है। तो हम नोटिस ये करते हैं कि ये जो माइनॉरिटी कैरियर्स इकट्ठा हो जाते हैं ये दूसरे वाले अपने ऑपोजिट चार्जेस वालों के साथ रिकम्बाइन करते हैं, और रिकॉम्बिनेशन होने पर क्या रिलीज होते हैं, फोटॉन्स रिलीज होते हैं, and that is what we see as light energy in a light emitting diode, ठीक है। तो अगर हम इसका V I characteristics देखें तो देखो कोई भी ऐसा डायोड बेसिकली जो फॉरवर्ड बायस में काम करता है उसका भी ग्राफ ऐसा ही दिखता है। इनफैक्ट जब हमने P N junction diode का V I characteristics देखा था वो भी कुछ ऐसा ही था, राइट। देखो फॉरवर्ड बायसिंग में क्या होता है, एक पर्टिकुलर वोल्टेज तक करंट बढ़ता नहीं है और उसके बाद करंट बहुत तेजी से बढ़ता है, और इस वोल्टेज को हम कहते हैं थ्रेशोल्ड वोल्टेज या फिर कट इन वोल्टेज।
ठीक है, रिवर्स बायसिंग में अगर हम देखें तो क्या होता है, पहले इसका बहुत देर तक जो करंट है कांस्टेंट रहता है और उसके बाद ब्रेक डाउन वोल्टेज के बाद ये अचानक से बढ़ने लगता है। तो ये जो कांस्टेंट रहता है काफी देर तक और ये जो बहुत ही नेग्लिजिबल अमाउंट ऑफ करंट होता है उसे हम रिवर्स सैचुरेशन करंट कहते हैं। ठीक है, तो ये हो गया इसका V I characteristics. LED के कुछ एडवांटेजेस होते हैं जिसकी वजह से हम इतना ज्यादा लार्ज स्केल में इन्हें यूज करते हैं। पहला तो ये इसका पावरलेस होता है, दूसरा इसका ऑपरेटिंग वोल्टेज भी कम होता है, बहुत ज्यादा ऑपरेटिंग वोल्टेज की जरूरत नहीं पड़ती है। इसके अलावा fast on off switching capability, on off on off आप जल्दी कर सकते हो। Long life, emitted light is nearly monochromatic. तो इन कुछ एडवांटेजेस की वजह से LED has become so popular in these days.
Finally, last but not the least, a great application which is solar cell. Solar cell जो बहुत ही यूजफुल है हमारे लिए, क्यों? क्योंकि ये एक ऐसा डिवाइस है जो सूरज के एनर्जी को, सोलर एनर्जी को कन्वर्ट कर देता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। Amazing, right? तो सोलर सेल के अंदर भी होता है P N junction diode जो जनरेट करता है ईएमएफ जब इनके ऊपर सोलर रेडिएशंस फॉल करती हैं। तो इसीलिए इस तरह के डिवाइसेस में ये ज़रूरी होता है कि इनका एरिया बड़ा हो। अगर एरिया बड़ा होगा तो क्या होगा, ज़्यादा बड़े एरिया में सोलर रेडिएशन फॉल करेगा, एज अ रिजल्ट जो पावर जनरेट होगा वो भी ज़्यादा होगा।
तो चलो समझते हैं सोलर सेल के वर्किंग को। अब सोलर सेल के वर्किंग को समझने के लिए सबसे पहले हमें समझना होगा इसका कंस्ट्रक्शन, इसमें होता क्या है। ठीक है, तो जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हो कि एक एन टाइप दिख रहा है, एक पी टाइप दिख रहा है, जिसको बैक टू बैक रखा हुआ है। ठीक है, तो देखो पहले मैं इसका साइड व्यू बताती हूँ। तो साइड व्यू अगर आप देखोगे तो ऊपर होगा एक इस तरह से लेट्स से एक मेटल, उसके नीचे रहेगा एक एन टाइप, उसके नीचे आपको दिखेगा एक पी टाइप और उसके नीचे फिर से आपको दिखेगा एक मेटल। जैसे यहाँ पे आप देख रहे हो, देखो ये क्या है, ये मेटलाइज्ड फिंगर इलेक्ट्रोड है, मतलब है मेटल ही, नीचे का लेयर भी मेटल है, यहाँ एन है, यहाँ पी है। इस तरीके का सेटअप होता है। अब होता क्या है कि जब लाइट फॉल करती है, कौन सी light, sunlight, obviously solar cell है तो सनलाइट का बहुत क्रूशियल रोल है। तो जब सनलाइट इसमें फॉल करती है सच that जो सनलाइट में, लाइट में जो फोटॉन्स है उनकी energy is greater than the energy gap, तो क्या होता है, तो जनरेट होता है electron hole pairs, generation of electron hole pairs. कैसे जनरेट होते हैं ये, हमने देखा था हमारे Energy Band डायग्राम में कि अगर एनर्जी गैप जितना है उस एनर्जी गैप को आपने ओवरकम कर लिया तो क्या होगा, इलेक्ट्रॉन्स Valence Band, Valence Band से कूद के चले जाएंगे conduction band में। जैसे ही कूद के चले जाएंगे तो कंडक्शन इलेक्ट्रॉन जनरेट हो गए, साथ ही साथ जो इलेक्ट्रॉन चले गए वहां पे होल क्रिएट हो गया, तो यानी कि इलेक्ट्रॉन होल पेयर्स जनरेट हो गए।
ठीक है, ये हमारा सबसे पहला स्टेप है। ठीक है, अब क्या होगा, जनरेट तो हो गए। दूसरा स्टेप है separation of electron and holes. अब आप सोचोगे कि यार अभी अभी तो ये जनरेट हुए थे, ये सेपरेट क्यों होंगे? सेपरेट तो होंगे क्योंकि आप अपना सेटअप देखो ना, यहाँ पर आपने लगा रखा है एक एन टाइप, तो यहाँ पे लगा रखा है पी टाइप। तो जहाँ एक एन टाइप है एक पी टाइप है, तो क्या है, दोनों के बीच में एक पोटेंशियल डिफरेंस एग्जिस्ट करता है, राइट। अगर हम एक्सटर्नल वोल्टेज ना भी दें बट स्टिल इनके बीच में एक बैरियर पोटेंशियल या फिर पोटेंशियल डिफरेंस एग्जिस्ट करता है, जिसकी वजह से एक इलेक्ट्रिक फील्ड रहता है। और इस इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से क्या होते हैं, जो नेगेटिवली चार्ज्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं और जो पॉजिटिवली चार्ज्ड होल्स हैं, ये एक दूसरे से दूर जाते हैं। कैसे? अगर बात करें इलेक्ट्रॉन्स की, तो ये इलेक्ट्रॉन्स मूव करना शुरू कर देते हैं किस तरफ, एन साइड की तरफ। अगर बात करें होल्स की, तो ये मूव कर देना शुरू कर देते हैं टुवर्ड्स the P side. ऐसा क्यों होता है, थोड़ा और अच्छे से समझते हैं। अब देखो, एन और पी के बीच में क्या क्रिएट होता है, बैरियर पोटेंशियल, है ना, हमने ये जाना था, बैरियर पोटेंशियल बनता है, राइट। तो अगर आप देखोगे, अगर आप अपना क्विकली रिकैप करो नॉलेज, तो आप क्या देखोगे कि यहाँ पर let us से कि दिस, ये वाला साइड अगर let's say N है, ये वाला साइड अगर पी है, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल, तो क्या हो जाएगा, अब एन में से जो इसके मेजॉरिटी करियर्स हैं वो चले जाते हैं, माइनॉरिटी करियर्स को छोड़ जाते हैं, यानी कि प्लस वाले को छोड़ के जाते हैं इधर, इधर माइनस वाले को छोड़ के जाते हैं। तो इसकी वजह से यहाँ पे क्या हो जाता है, एक इलेक्ट्रिक फील्ड सेटअप हो जाता है, ठीक है। अब इस इलेक्ट्रिक फील्ड के सेटअप हो जाने की वजह से क्या होता है, इधर जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो इस पॉजिटिव की तरफ आते हैं, यानी कि इलेक्ट्रॉन्स किसकी तरफ आ रहे हैं, एन साइड की तरफ। उसी तरह जो इधर जो होल्स हैं ये इधर किधर जाते हैं, नेगेटिव की तरफ जाते हैं। सो होल्स जो है वो पी साइड की तरफ जाते हैं। हमने हमने पहले भी देखा है, राइट, कि डिप्लीशन रीजन की वजह से जो मूवमेंट होती है वो किसकी मूवमेंट होती है, ड्रिफ्ट होती है, माइनॉरिटी करियर्स की ड्रिफ्ट होती है। तो यहाँ पर हम क्या देखते हैं कि जो ये इलेक्ट्रॉन्स और होल्स हैं इनका इस तरीके से सेपरेशन चालू हो जाता है। अब क्या होता है, collection of electrons and holes कहाँ पे कलेक्ट होते हैं ये। अब इस सेटअप को देखो, मैंने क्या बोला कि जो इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन किसकी तरफ मूव करते हैं, इधर बताती हूँ। जो इलेक्ट्रॉन्स हैं ये इलेक्ट्रॉन्स एन साइड की तरफ मूव करते हैं, जो होल्स हैं वो पी साइड की तरफ मूव करते हैं। तो बेसिकली ये इलेक्ट्रॉन्स जाके कहाँ पर इकट्ठा हो जाते हैं, ये फ्रंट कांटेक्ट में इकट्ठा हो जाते हैं। मैंने बताया था ना दोनों तरफ मेटल है, तो जो नीचे की तरफ मेटल है इसे कहा जाता है बैक कांटेक्ट, और जो ऊपर की तरफ या सामने की तरफ जो मेटल है उसे कहा जाता है फ्रंट कांटेक्ट, ठीक है। तो एज अ रिजल्ट यहाँ पे क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉन्स जो है ये फ्रंट कांटेक्ट में जमा हो जा रहा है और होल्स जो है ये बैक कांटेक्ट में जमा हो रहा है। तो इलेक्ट्रॉन्स जमा हो रहा है फ्रंट कांटेक्ट में और होल्स जमा हो रहे हैं बैक कांटेक्ट में। तो इसका मतलब क्या हो रहा है, जो फ्रंट वाला साइड है वो पूरा नेगेटिव हो जा रहा है, जो बैक वाला साइड है वो पूरा पॉजिटिव हो जा रहा है। एज अ रिजल्ट क्या क्रिएट हो जाएगा, एक पोटेंशियल डिफरेंस एस्टैब्लिश हो जाएगा और इस पोटेंशियल डिफरेंस को हम कहते हैं फोटो वोल्टेज। और इस फोटो वोल्टेज की वजह से ही जब हम बाहर एक लोड लगा देंगे तो फोटो करंट फ्लो करेगा and that is how a solar cell works. तो सोलर सेल में इनपुट किस चीज का आया, एनर्जी आई कहाँ से, सोलर एनर्जी से। आउटपुट क्या मिला हमें, करंट यानी कि इलेक्ट्रिसिटी। अब देखेंगे सोलर सेल का VI characteristics and if you look at it आपको दिखेगा कि ये बाकियों के VI characteristics से काफी अलग है, है ना। तो यहाँ पर है VOC, यहाँ पर जिस वोल्टेज की हम बात कर रहे हैं that is VOC which is open circuit voltage. Open circuit voltage क्यों? जैसा कि आपने देखा जो सोलर सेल का जो कंस्ट्रक्शन था उसमें कोई वोल्टेज सोर्स नहीं था, कोई बैटरी सोर्स नहीं था, बट स्टिल वहां पे एक वोल्टेज एस्टैब्लिश हो रहा था because of that EMF generation, right. तो इस वोल्टेज को कहा जाता है ओपन सर्किट वोल्टेज, मतलब जो सर्किट था वो बेसिकली ओपन सर्किट था, ठीक है। अब सोलर सेल में एक खास बात ये होती है कि यहाँ पे open circuit voltage gives rise to short circuit current. That is the speciality of solar cell. उसी वजह से इसका जो VI कैरेक्टरिस्टिक है वो भी थोड़ा अलग दिखता है। यहाँ पर ये रिवर्स बायस में ऑपरेट नहीं करता है और खास बात कि एक सोलर सेल जो है it does not draw current but supplies the same to the load. Solar cell में अगर आप देखो, जैसे कि मैंने बताया, चूंकि ये ओपन सर्किट होता है, यहाँ पर कोई वोल्टेज का सोर्स वगैरह नहीं होता है, तो ये सर्किट में क्या होता है ना कि करंट से सोलर सेल जो है ये करंट सर्किट से लेता नहीं है, बल्कि सर्किट को करंट देता है। जो करंट देता है वो लोड को करंट देता है, correct. So that's the uniqueness of solar cell. अगर हम बात करें कि सोलर सेल बनाने के लिए जो मटेरियल्स हम चूज करते हैं उन मटेरियल्स में कौन सी क्वालिटीज हम ढूंढते हैं, so these are some of them. जैसे कि हाई ऑप्टिकल एब्जॉर्प्शन। अब यार ये सोलर सेल ऑपरेट ही कर रहा है किससे, सन के एनर्जी को, यानी कि लाइट को इसमें एब्जॉर्ब करने की कैपेबिलिटी होनी चाहिए काफी ज्यादा, ठीक है। इसके अलावा इसका जो बैंड गैप है that should be approximately 1 to 1.8 electron volt. Energy gap की जो हम बात कर रहे हैं ईजी, तो ईजी की वैल्यू जो है वो इसी रेंज की होनी चाहिए, क्योंकि अगर ईजी की वैल्यू बहुत ज़्यादा होगी तो फिर electron hole pair generation possible नहीं होगा, राइट। क्योंकि जो सनलाइट एनर्जी मिल रही है, जो लाइट की एनर्जी आ रही है, that should be more than the energy gap. तो इसीलिए एनर्जी गैप इसी रेंज में फॉल करना चाहिए उस मटेरियल का। इसके अलावा it should have electrical conductivity and obviously cost is always a factor, right. क्योंकि अगर लार्ज स्केल में सोलर सेल्स यूज करने हैं और अगर हमने एक बहुत एक्सपेंसिव मटेरियल चूज कर लिया then it went, then again it won't work.
तो बच्चा पार्टी इसी के साथ हम आ पहुंचे हैं इस वीडियो के एंड तक। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि अगर आपने वीडियो यहाँ तक देखा है तो Semiconductor Electronics के बेसिक्स हुए होंगे क्रिस्टल क्लियर। और अगर ऐसा हुआ है तो कमेंट्स में ज़रूर लिख के बताना कि कॉन्सेप्ट हुआ क्रिस्टल क्लियर। और मैं आपको जल्दी ही मिलूंगी एक और नए वीडियो के साथ, एक और धमाकेदार वीडियो के साथ। तब तक के लिए stay home, stay safe, take care, bye bye.